Welcome back to the session. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बढ़िया होंगे। एक्चुअली हमारे क्लास में आज दो तीन मिनट ले, लेट हो गया है, कोई बात नहीं। वैसे तो एक्चुअली क्या हो गया था, क्लास को मैंने टाइम पर स्टार्ट मिल जाएगा, उसके अंदर मल्टीपल क्रैश कोर्सेज होने वाले हैं, टेस्ट सीरीज होने वाली है, as well as the top educators आपको वहाँ पर पढ़ा देंगे। The code is the very same, that is the VD1 my friends. Not able to study at the Kota, so Unacademy is now bringing Kota to you. Batches आपकी स्टार्ट होने वाली है फ्रॉम द फोर्टीन फरवरी। तो इसके अंदर आपको लाइव क्लासेस मिल जाएगी कोटा के अंदर से, एंड यहाँ पर आपको कंफर्ट मिल जाएगा आपके घर बैठे बैठे। तो डीपीपीज मिल जाएंगी, टॉप एजुकेटर से क्लासेस मिल जाएंगी, केवल सिलेबस कवरेज आपको इसके बीच में मिलने वाला है मेरे दोस्तों। As well as the test series है जो कि NEET यूजी एग्जाम बेस्ट होने वाली है। आपके सामने इसकी प्राइस है, इसका आप चूज कर सकते हो एंड अपनी preparation के अंदर आप थोड़ा सा आगे बढ़ सकते हो। यस, आ जाओ सभी लोग, कैसे हो? A very good evening my friends, बहुत बढ़िया। यस, तो इसके अंदर और आपके लिए कौन सी चीज़ें होने वाली है, इसके अंदर आपको नाइन्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप स्कॉलरशिप की प्राइस विन करते हो तो। टेस्ट आपको ऑनलाइन देनी इसके अंदर। Okay Anuj, okay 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 Anuj तो आकांक्षा मैम के लिए कह रहा हूँ, ओके ठीक है। सारांश बैच है NEET यूजी के लिए, स्टार्टिंग उसकी प्राइस आपकी टू थाउजेंड तक होने वाली है। एंड उसके अंदर मेरे दोस्तों यहाँ पर Unacademy के अंदर NCERT A to Z test series होने वाली जो कि NEET यूजी के लिए बोर्ड एग्जाम preparation की आपको मिल जाएगी इसके अंदर। एंड NCERT से सब कुछ खास क्वेश्चंस आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं। चलेगा, आज के हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने होने वाला है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन स्पॉन्जेस कैसे होता है? जल्दी से, स्पॉन्ज पता है आपको, स्पॉन्ज मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों, हमारा पोरीफेरा आ जाएगा। तो उसके अंदर आपका जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो कैसे होता है? पार्थेनोजेनेसिस से होता है, मतलब एक फीमेल गैमेट डायरेक्टली बना देगा, नहीं होता है। बडिंग के थ्रू होता है, नहीं होता है। फ्रैगमेंटेशन के थ्रू होता है, हाँ होता है। स्पोर्ट्स के थ्रू नहीं होता है। एक चीज देखना, आपका जो स्पॉन्ज होने वाला है मेरे दोस्तों, स्पॉन्ज जो होने वाला है उसके अंदर क्या होता है, सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। एंड ये जो होता है इसकी जब बॉडी क्या कर देगी, फ्रैगमेंट कर देगी, तो एक जो नया फ्रैगमेंट बनता है उससे एक न्यू ऑर्गेनिज्म बन जाएगा, एक नया ऑर्गेनिज्म बन जाता है। सो ऑप्शन इसके अंदर C is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, the development of male gametophyte in the angiosperms is. एक चीज देखना, what is meaning of male gametophyte? आप यहाँ पर देख सकते हो आपका पोलन ग्रेन, पोलन ग्रेन, ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका एक गैमेट की तरह एक्ट करता है। इसके अंदर एक्चुअली मेल गैमेट्स होता है। तो इसकी जो डेवलपमेंट होती है उसकी डेवलपमेंट कैसी होती है, बहुत ही ज्यादा सिंपल बट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए होने वाला है। यस, वेरी गुड। तो एक सबसे खास चीज देखना, फुल इन सितु होता है, नहीं होता है। फुल एक्स से तो हो जाएगा, नहीं होता। इन विट्रो भी बिल्कुल भी नहीं होता। पार्टली इन सितु होता है अंदर के बीच में। और जब ये आपका आगे जाके two celled three celled condition बना देगा, वो क्या होता है मेरे दोस्तों, वो आपका होने वाला है एक्स सीटू। तो इसका आंसर आपका option A should be the correct answer. ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट था, मतलब क्या, पार्शियली वो क्या करता है, इन सीटू करेगा अपनी डेवलपमेंट, एंड उसके बाद अनुराग वो क्या करने वाला है, सुधाकर, उसके अंदर वो एक्स सीटू करने वाला है। वेरी नाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, यहाँ पर आपको करेक्ट डिस्क्रिप्शन चूज करना है follicular phase of the menstrual cycle. जल्दी से, फॉलिकुलर फेज मतलब क्या होती है, जब आपके फॉलिकल्स की डेवलपमेंट होती है।
मतलब आप इसे कंसिडर कर सकते हो कि डे डे फिफ्थ से लेकर डे फोर्टीन के बीच में, डे फिफ्थ से लेकर डे फोर्टीन के बीच में इसकी डेवलपमेंट होने वाली है। तो कौन सा होता है, एक चीज़ देखना, आपके जो प्राइमरी फॉलिकल्स होते हैं वो ग्रो करते हैं, फिर बाद में सेकेंडरी फॉलिकल्स बनता है, उसके बाद आपका टर्शरी फॉलिकल बनेगा, वो आगे जाके क्या का ग्राफियन फॉलिकल बनता है, और ग्राफियन फॉलिकल जो होता है मेरे दोस्तों उसके थ्रू आपका ओव्यूलेशन हो जाएगा। तो ये जो आपकी प्रोसेस होने वाली है आपकी फॉलिकुलर फेज हो जाएगी। So option A must be the correct answer, ठीक है, यस ऑप्शन ए करेक्ट होने वाला है, बहुत बढ़िया। फॉलिकुलर फेज के अंदर क्या होता है मेरे दोस्तों, आपका ईस्ट्रोजन सिक्रेट किया जाता है, ईस्ट्रोजन जो होता है वो सिक्रेट किया जाएगा ग्रोइंग फॉलिकल से। एंड जो ईस्ट्रोजन होता है मेरे दोस्तों आपके एंडोमेट्रियम लाइनिंग को बनाएगा, एंडोमेट्रियम लाइनिंग को ये बनाता है, इसकी वजह से एंडोमेट्रियम लाइनिंग थिकनेस बढ़ जाती है। एज वेल एज इसके अंदर क्या होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन रिलीज होते हैं। फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन की वजह से फॉलिकल्स की ग्रोथ होती है एंड ल्यूटिनाइजिंग की वजह से आपका ओव्यूलेशन इसके बीच में होने वाला है। Very good. Again the next question आपके स्क्रीन के सामने, modern homo sapiens arose during the ice age. एक चीज देखना, हम जो होमोसैपियन है मेरे दोस्तों वो कब अरोज हुए थे, मतलब यहाँ पर उन्होंने आंसर भी दिया है कि आइस एज में। तो आइस एज कब था, फिफ्टीन थाउजेंड टू तो फाइव थाउजेंड ईयर्स एगो नहीं, फाइव मिलियन ईयर्स एगो नहीं, फिफ्टीन मिलियन ईयर्स एगो नहीं था। सो सेवेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर वन लाख थाउजेंड के बीच में आपका होने वाला है, यस मतलब टेन थाउजेंड सॉरी। तो इसका आंसर आपका D is the correct answer मेरे दोस्तों, वन लाख से लेकर सेवेंटी थाउजेंड, सेवेंटी फाइव थाउजेंड के बीच में आ जाएगा। तो ऑप्शन डी आपका आइस एज शो करता है। Very nice, yes very good. Next question आपके स्क्रीन के सामने, fishery is an industry developed to catching, processing and the selling of the fish, shellfish और the other aquatic animals. Some of this very common fresh water fishes कौन से होने वाले, जल्दी से फ्रेश वाटर स्पेसीज कौन सी होने वाली है, जल्दी जल्दी आराम से कर सकते हो। बहुत बढ़िया, ऑप्शन डी जो होने वाला है ये आपका क्या होने वाला है, मराइन फिशेस है, है ना। आपका जो ऑप्शन ए है that is the catla, rohu and the common carp, जिसकी ट्रिक हमने डिस्कस की थी सी आर सी। ये जो सी आर सी होने वाला है आपका फ्रेश वाटर फिश इसके बीच में आने वाला है। Very good. Then next question आपकी स्क्रीन के सामने है, in the biologic matter of the gene transfer the microparticles coated with the foreign DNA are bombarded into the target cells at a very high velocity. ये जो पार्टिकल्स होने वाले जिसे माइक्रो पार्टिकल्स भी कहते हैं वो किस चीज से बने होते हैं, एक चीज देखना, ये हम यूज करते हैं प्लांट सेल के अंदर। क्यों? क्योंकि प्लांट सेल के पास क्या होता है, सेल वॉल होता है, तो सेल वॉल को पेनिट्रेट करना उतना ज़्यादा सिंपल नहीं होता है। तो उसकी वजह से हम क्या करते हैं, हाई वेलोसिटी से एक बंदूक की जो गोली होती है ना उसकी तरह हम क्या करते हैं, गोल्ड और टंगस्टन जो होने वाला है। Very good, option C is the correct answer. Yes Raja, yes Sudhakar, Anurag correct answer है। तो उसको हम क्या करते हैं, इसके ऊपर हम वेक्टर लगा देंगे और उसे बम्बार्डमेंट कर देंगे, तब जाके आपका ट्रांसफर, जीन ट्रांसफर होने वाला है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, the number of death and the birth in the last stage of sigmoid growth curve is population will be. जल्दी से सिग्मॉइड कैसे होता है? ऐसे होता है। तो ये जो होता है ये आपका लॉग फेज होता है, लैग फेज सॉरी, ये आपका लॉग फेज हो जाएगा। और इसके बीच में आपका क्या होता है? असिम्प्टेंट होता है। ये क्या होता है आपका? ये असिम्प्टेट होने वाला है, असिम्प्टेट होने वाला है। इसके बीच में क्या होती है? ग्रोथ कांस्टेंट होती है। हेलो पिकाचू, इसके बीच में क्या होती है? ग्रोथ कांस्टेंट होने वाली है, जिससे हम कहते हैं नहीं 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 नहीं, जिसे हम कहते हैं मेरे दोस्तों इक्वल होता है। बर्थ और आपका जो डेथ होता है वो आपका इक्वल होता है, जिसकी वजह से आपका ग्रो-, ग्रोथ का जो कर्व होता है वो आपका एक स्ट्रेट लाइन में चला जाता है, जो कि ये वाला होता है। मैं यहाँ पर आपको हाईलाइट करके दिखा दूंगा ये वाला सेक्शन, ठीक है। ऑप्शन आपका आ जाएगा D. Next question, which of the following is correct regarding the ecosystem. जल्दी से इकोसिस्टम के रिगार्डिंग आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, आराम से हो सकता है। There is a cyclic exchange of materials between the living beings and environment, correct है, करेक्ट है। The flow of energy is unidirectional, correct है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपका टेन परसेंट लॉ आ जाएगा। It is a self regulating unit, हम इसे रेगुलेट नहीं करना सकेंगे, मतलब कोई करने की जरूरत नहीं है, एक खुद से चलते जाएगा, करेक्ट है। सो ऑप्शन डी आपका मैच करेगा, बहुत बढ़िया, आपका ऑप्शन डी इसके बीच में मैच करने वाला है, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, which of the following is correct regarding the ecosystem. अरे यही क्वेश्चन रिपीट हुआ, कोई बात नहीं। यहाँ पर आपको इनकरेक्ट मैच पूछा है, बट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एज इट इज आपके NCERT से क्वेश्चन पूछा गया है, एज इट इज, आराम से कर लो। मुस्का डोमेस्टिका डिप्टेरा ऑर्डर, करेक्ट है। आपका जो डिप्टेरा होने वाला है उसका ऑर्डर मुस्का डोमेस्टिका होने वाला है। मैंजीफेरा इंडिका जो उसकी फैमिली होने वाली है एनाकार्डिसी, उसकी होने वाली है, करेक्ट है। सोलेनम मेलोंजेना पॉलीमोनस उसका ऑर्डर है, करेक्ट है। और जो पैंथेरा टिग्रिस है मेरे दोस्तों उसकी फैमिली कैनिडे नहीं है, उसकी फैमिली आपकी होनी चाहिए थे फेलिडे, फेलिडी उसकी फैमिली होनी चाहिए थी, नॉट द कैनिडी। तो जिसकी वजह से ऑप्शन डी आपका इनकरेक्ट होने वाला है। वेरी गुड, सही है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, तो following statement about the virus is correct. आपका जो वायरस होता है ये क्या होता है? एक इन्फेक्शन आप कह सकते हो, इसके थ्रू हो सकता है। ये जो होता है एक आपका फ्री भी हो सकता है, लाइक वायराइड, यस बहुत बढ़िया, तो यस कैनिडे बिल्ली का है, ओके। तो viruses possesses their own metabolic system, नहीं मेरे दोस्तों, क्यों? क्योंकि वो जब अपने होस्ट के अंदर एंटर करेंगे तब होस्ट के मेटाबॉलिज्म के साथ अपना अपना कोऑर्डिनेशन लगा देंगे। वायरसेस कंटेन इधर डीएनए और आरएनए, करेक्ट है मेरे दोस्तों। उनके पास एक तो आरएनए होगा, नहीं तो एक तो डीएनए होगा, दोनों चीजें नहीं हो सकती। दे आर फैकल्टेटिव वायरसेस नहीं, दे आर ऑब्लिगेट, ऑब्लिगेट होते हैं parasites, yes. And viruses are readily killed by antibiotics, नहीं मेरे दोस्तों, वायरस के ऊपर एंटीबायोटिक का कोई भी फंक्शन नहीं होता है। तो जब भी आपको कॉमन कोल्ड होता है मेरे दोस्तों, कॉमन कोल्ड आपके राइनो वायरस की वजह से होता है। स्टिल आप टैबलेट लेते हो, स्टिल आप क्या करते हो, एंटीबायोटिक्स लेते हो। वो जो एंटीबायोटिक्स होते हैं वो वायरस के लिए नहीं होते हैं, वायरस तो आपको आपकी बॉडी उसे लड़ लेगी। वो जो होता है मेरे दोस्तों एंटीबायोटिक्स, ये आपके सिम्टम्स के लिए होता है, लाइक फीवर वगैरह, उसे कम करने के लिए होता है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, excretory system is absent in, important question. चलो देखते हैं कितने परसेंट बच्चे इसे सॉल्व कर सकते हैं। लेट्स सी, लगाओ ताकत लगाओ इसके बीच में, आप आराम से कर सकते हो मेरे दोस्तों, बहुत आराम से कर सकते हो। थोड़ा सा ट्राई तो करो, ट्राई तो करो थोड़ा सा, सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। एक चीज़ देखना, इकाइनोडर्मेटा जो होने वाला है इसके पास कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम है, बट इसके अंदर आपका मेरे दोस्तों सबसे खास चीज़ देखना, इसके अंदर आपकी एक्सक्रीटरी सिस्टम अब्सेंट है, टोटल इनकम्प्लीट भी नहीं, अब्सेंट है। इसके अंदर कैसे होता है मेरे दोस्तों, इसका जो माउथ है, माउथ वेंट्रल है, क्या है, माउथ इसका वेंट्रल है, एंड इसका जो एनस है, एनस इसका डॉर्सल होने वाला है, एनस डॉर्सल है। तो इकाइनोडर्माटा कुछ ऐसा है मेरे दोस्तों जिसके अंदर आपकी कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होने वाली है। इन साइमोज इन्फ्लोरेसेंस, इसका आपको आंसर बताना है। साइमोज, साइमोज मतलब ऐसे वाला, मैं इसकी डायग्राम ड्रॉ करके आपको दिखा देता हूँ। ये आपकी इसकी डायग्राम होने वाली है, ठीक है। इसकी डायग्राम ऐसी होती है साइमोज की, जल्दी से देख लो, बढ़िया सा प्यारा सा साइमोज हो जाएगा आपका। मतलब इसका जो मेन होता है वो आपका टर्मिनेट हो जाएगा, मतलब खराब बंद हो जाएगा। यस, वाटर वैस्कुलर सिस्टम होती है इकाइनोडर्मेटस के पास, सही बात है। तो इसके अंदर मेरे दोस्तों देखना, इसका ऑप्शन आपका करेक्ट होने वाला है, main axis terminate in the flower, ये आपका फ्लावर के अंदर टर्मिनेट हो जाएगा। And as well as flower are born on the basipetal order. तो आपको ट्रिक याद करनी है बीसी, कौन सी बीसी याद भी रहेगी, सिंपल बी है। बी मतलब क्या हो जाएगा, बेसिपिटल, सी मतलब साइमोज, बी सी, बी सी याद रहेगा ना, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, As a tree grows very old, which of the following encourages more rapidly in the thickness? Simple चीज है, जब आपका ट्री ग्रो करेगा, ओल्ड करेगा, बूढ़ा हो रहा है, तो कौन सी चीज अपने थिकनेस में बढ़ेगी? सॉल्व कर लो, ट्राई कर लो, आराम से हो जाएगा, सिंपल क्वेश्चन है। हम्म, यस, अनुराग करेक्ट है, अनुराग का करेक्ट है। एक चीज देखना, जब ट्री ग्रो करेगा तब वो सेकेंडरी ग्रोथ ज्यादा दिखाएगा, ठीक है, और सेकेंडरी ग्रोथ में सेकेंडरी जाइलम ज्यादा बनाएगा। जितना ज्यादा सेकेंडरी जाइलम बनाएगा उतना ज्यादा उसके बीच में डिपॉजिशन होगा, और जितना ज़्यादा डिपॉजिशन होगा उसके अंदर उतना ही ज़्यादा हार्टवुड तैयार होगा, जो कि रेजिस्टेंट होता है, जो कि रेजिस्टेंट होता है मेरे दोस्तों। उसी के साथ ये अपना कोई फ्लो वगैरह नहीं कराता, इसका फंक्शन बस एक सपोर्ट देना होता है, दूसरा इसका फंक्शन कोई नहीं होने वाला कंडक्शन के अंदर वगैरह। तो इसका आंसर आपका option B is the correct answer. Very good. Next question आपके स्क्रीन के सामने, transverse section of a plant material shows the following anatomical features. You just have to choose the correct option regarding the these features. The first option is vascular bundles are co-joined, scattered and surrounded by the sclerenchymatous bundle sheath. इसके बीच में स्क्लेरेन्काइमेटस बंडल शीथ्स होती है। एंड सेकंड आपके सामने है कि फ्लोएम पैरेन्काइमा एब्सेंट होने वाला है। फ्लोएम पैरेन्काइमा किसके बीच में एब्सेंट होता है? दोनों ऑप्शन आपके बहुत ज़्यादा सिंपल है। एक तो चीज़ है कि स्क्लेरेन्काइमेटस बंडल शीथ वगैरह है, फ्लोएम पैरेन्काइमा एब्सेंट है, तो डाइकॉट को निकाल ही दो, ठीक है। अभी आपको सवाल आता है कि यार रूट है या स्टेम है, तो यहाँ पर क्या दिया, स्कैटर्ड है, सराउंडेड है, वैस्कुलर बंडल्स वगैरह, कोजॉइंट है ना। कोजॉइंट कहाँ पर होते हैं मेरे दोस्तों? आपके स्टेम में होने वाला है।
को जॉइंट दिया है, इसकी वजह से स्टेम में होने वाला है। अगर रेडियल देते, रेडियल देते तो आप उसके अंदर रूट ऑप्शन चूज कर सकते थे, ठीक है। ये बेसिक सा क्वेश्चन था, मैंने आपको सॉल्व करा के ले लिया है, सही है, सही है। एक चीज़ देखना, मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ अनाउंस करना चाहता हूँ। अनाउंसमेंट है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया अनाउंसमेंट। मैंने क्या किया, मैंने एक टॉपिक पर चार से लेकर पाँच दिन काम किया, सच में बहुत ज़्यादा काम किया है। और उस रिगार्डिंग आज मैंने एक वीडियो शूट किया है, दैट इज़ एक लेक्चर आप कह सकते हो ट्वेंटी फाइव मिनट्स का, जिसके अंदर आपको केमिस्ट्री का प्रेडिक्टेड पेपर है। मतलब क्या कि आपको कैसे टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं एंड आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए अभी के ज़माने में, हमने उसे एनालिसिस किया है with the best paper on the twenty twenty two. तो अगर आप वो वीडियो देखोगे तो आपको केमिस्ट्री में कोई दिक्कत ही नहीं रहेगी, इतनी ज़्यादा उसके अंदर हमने स्टडी की है। नहीं यार, आज आठ बजे क्लास नहीं है क्योंकि आज हमारा दूसरा लाइव सेशन है, उसके बीच में आठ बजे दूसरा लाइव सेशन है, जिसकी वजह से आठ बजे क्लास नहीं है। कल, कल की लिंक आपको भेज दूंगा, ठीक है, दो चार दिनों की लिंक एक ही बार भेज दूंगा। Periplaneta americana is a very common species of cockroach. एक चीज़ देखना, आपका जो कॉकरोच है वह क्या है, अर्थ्रोपोडा है, अर्थ्रोपोडा होने वाला है। तो आपको बताना है मेरे दोस्तों कि अर्थ्रोपोडा जो आपका होने वाला है वो क्या करेगा। वेरी गुड, ये जो होता है आपका in the form of pellet करेगा। क्या करता है, in the form of pellet, that is the paste, paste like इसका जो एक्सक्रीटर होने वाला है, इस, इसका होने वाला है, यस पेस्ट लाइक, एंड जिसके थ्रू मेरे दोस्तों लॉस ऑफ वाटर को ये क्या करेंगे, कम करेंगे, लॉस ऑफ वाटर को ये कम करते हैं। So option B is the correct answer. Nice. The next question आपकी स्क्रीन के सामने। Hello Zoya, a very good evening. Read the following statements and आपको चूज करना है कि कौन सा इनकरेक्ट होने वाला है। You just have to choose the incorrect one. Okay, cartilage is present between atlas and axis. तो एक चीज देखना, एटलास एंड एक्सिस जो होता है मेरे दोस्तों, ये आपका पाइवॉट जॉइंट है, ठीक है, और पाइवॉट जॉइंट जो है ये आपका साइनोवियल जॉइंट है, साइनोवियल जॉइंट है। एंड साइनोवियल जॉइंट में आपका कार्टिलेज प्रेजेंट नहीं होता है, सो ऑप्शन ए आपका गलत होने वाला है। In epithelium cells are compactly arranged with the little intercellular, intercellular matrix, correct है, इंटरसेल्यूलर है तो आपका ऑप्शन करेक्ट है। अगर इंट्रा होता तो आपका इनकरेक्ट होने वाला था, बट इंटरसेल्यूलर मैट्रिक्स है तो करेक्ट है। C option, the simple epithelium consist of two और मोर लेयर ऑफ सेल्स, incorrect है। क्यों? क्योंकि दो और उससे ज़्यादा जो होते हैं मेरे दोस्तों वो आपके कंपाउंड एपिथेलियम में प्रेजेंट होते हैं, नॉट इन सिंपल। सिंपल आपका जो एपिथेलियम होता है वो सिंगल लेयर से बना होता है। सो ऑप्शन आपका A as well as the C incorrect है, तो इस क्वेश्चन का आंसर सी आ जाएगा। यहाँ पर इनकरेक्ट पूछा है मेरे दोस्तों, इनकरेक्ट। अनुराग, लक्ष्मी, जोया खान, अक्षरा, सुधाकर, इसका आंसर इनकरेक्ट पूछा था, so option C is the correct answer. Next question, यार पूछा which of the following cell organelles are involved in the manufacturing of various substances. Which of the following cell organelles are involved in the manufacturing of various substances. Lysosome कुछ वैरी करता है, ठीक है, इसे निकाल दो, ये सिक्रीट करता है।
सिक्रेट करता है। वैक्यूल अपने अंदर समा लेता है, क्या, एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट्स आप कह सकते हो। राइबोसोम बनाता है, राइबोसोम क्या बनाता है, प्रोटीन्स बनाता है, ठीक है, आ, ये बनाएगा। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रोटीन्स बनाएगा, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बनाएगा आपका लिपिड, ठीक है। तो option B is the correct answer. Vacuole कुछ नहीं बनाएगा। यहाँ पर आपका सेंट्रियोल जो होता है, सेंट्रियोल आपका ये आपके स्पिंडल फाइबर्स के अंदर आ जाएगा, ये कुछ नहीं बनाता। तो ऑप्शन आपका बी मैच कराएगा मेरे दोस्तों। यहाँ पर क्या पूछा था, मैन्युफैक्चरिंग, तो बनाने वाली चीज़ कौन सी बनाने वाली, option B is the correct answer. मैं थोड़ा सा फास्ट फास्ट कर रहा हूँ क्या, स्पीड ज़्यादा हो रही है क्या? बट यार अभी का जो टाइम है ना उसके अंदर इतनी स्पीड तो चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा धीरे करेंगे तो कुछ नहीं होने वाला। You just have to choose the incorrect option. Please try this question. You just have to choose the incorrect option. You can do it my friends. Thank you, thank you Pikachu, thank you Sudhakar, Anurag. जल्दी से, lipids are insoluble in the water, correct है, करेक्ट है, करेक्ट है। लिपिड जो होते हैं ना वाटर के अंदर सोल्यूबल नहीं होते क्योंकि उनकी बॉन्डिंग ऐसी होती है। ग्लिसरॉल इज ट्राइहाइड्रोक्सी प्रोपेन होने वाला है, करेक्ट है। ग्लिसरॉल आपको पता होगा, आपने स्ट्रक्चर देखा होगा बायोमोलिक्यूल्स के अंदर, सही है। Lecithin is a glycoprotein, lecithin जो होता है वो आपका होने वाला है फॉस्फोलिपिड। क्या होता है, फॉस्फोलिपिड होता है, जो कि आपके सेल मेम्ब्रेन के अंदर भी प्रेजेंट होता है, सेल मेम्ब्रेन के अंदर। सो ऑप्शन आपका जो सी होने वाला है वो आपका इनकरेक्ट होने वाला है। Very good. As well as the adenosine is a nucleoside is a correct answer, क्योंकि इसके बीच में आपका फॉस्फोरस नहीं होने वाला, फॉस्फेट नहीं होने वाला। So option C is the incorrect option हमने कर लिया। Then next question on your screen, the X shape structures form during the largest stage of the meiosis one. जल्दी से, एक्स शेप कौन सा होता है, जल्दी से, यस अनुराग जल्दी से, एक्स शेप किसका होता है। एक चीज देखना, और इज द लार्जेस्ट स्टेज, यहाँ पर मैं कह सकता हूँ डिप्लोटिन। डिप्लोटिन के बीच में क्या होता है, dissolution of synaptonemal complex, dissolution of synaptonemal complex, that is the S C. उसके वक्त आपका X type of the structure बनता है, डी नहीं, more than one option is not correct. Bivalent आपका अलग चीज हो जाएगी, बायवैलेंट आपका अलग चीज हो जाएगी, बायवैलेंट के अंदर आपका दोनों साथ में जुड़े होते हैं। पर ये जो स्ट्रक्चर दिखता है इससे, इससे हम कायस्माता कहते हैं, ठीक है, कायस्माता आप कह सकते हो। So option only B gets match, only option B correct होने वाला है, यस। बाकी का आपका दूसरा ऑप्शन कोई करेक्ट नहीं होने वाला मेरे दोस्तों। Very good. Then the next question on your screen my friends, okay, you just have to choose the correct option. Transpiration has more than one purpose. Which of the following is not the purpose of transpiration? You just have to choose the correct option, not the function or not the purpose of the transpiration. Let's check out the all the statements. Creates transpiration pool for the absorption and the transport in the plants. It is the correct option. Due to the transpiration, there is a transpiration pool, which is a negative in the nature, you can also say, and which pulls the water towards the upper side. Cool leaves the surface by the evaporative cooling. Yes, एक चीज देखना, आपका जो लीफ होने वाला है।
आपका जो लीफ होने वाला है मेरे दोस्तों, इसके पास क्या होता है, इसके पास एक इवेपोरेटिव कूलिंग होती है जिसकी वजह से आपका प्लांट ज़्यादा गर्मी में भी टिका रह सकता है। Transport of minerals from soil to all parts of the plant, correct है, क्यों? क्योंकि ये आपके जाइलम के थ्रू ही होता है एंड जाइलम के अंदर आपका ट्रांसपिरेशन पूल आ जाएगा, करेक्ट ऑप्शन है। But option D, option D gives high tensile strength to the water column present in the column, ये आपका इनकरेक्ट ऑप्शन है। मेरे दोस्तों एक चीज देखना, टेंसाइल स्ट्रेंथ जो हो जाएगी आप कह सकते हो टेंसाइल स्ट्रेंथ वगैरह, ये चीज़ें आपकी किसकी वजह से आती है, आपके सरफेस टेंशन की वजह से वगैरह आप कह सकते हो। कोहेजन जो होता है, कोहेजन, कोहेजन मतलब क्या, एक चीज़ देखना, इसके नाम के अंदर छुपा है को, को मतलब सामने जो साथ साथ होता है, like this is the H two O molecule, this is the H two O molecule, इनके बीच में जो अट्रैक्शन है जिसे हम कोहेजन कह सकते हैं। यस, एक लड़का है दूसरे लड़के से प्यार करता है, उसे हम कोहेजन कह सकते हैं, ठीक है। अभी एडेजन, एडहेजन मतलब क्या, कोई भी चीज़ किसी से आधार ले रही है, किसी से चिपक के आगे जा रही है, मतलब यहाँ पर आपका एक सरफेस हो जाएगा आपके वेसल का आप कह सकते हो, और यहाँ पर आपका हो जाएगा वाटर मॉलिक्यूल, इनके बीच में जो अट्रैक्शन है उसे हम एडेजन कहेंगे। तो ये चीज़ें आपकी डिफरेंट होती है। मैंगनीज टॉक्सिसिटी की वजह से क्या होती है, जब आपका मैंगनीज टॉक्सिसिटी करेगा तब आपका क्या क्या हो जाएगा, जल्दी से सॉल्व कर लो। Hello everyone, welcome back to the session. जल्दी से प्रैक्टिस कर लो, क्वेश्चंस बहुत बढ़िया है आज के। एंड अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया इस सेशन को तो जल्दी से जाके कर लो। Reduces uptake of the magnesium and the iron, correct है मेरे दोस्तों। आपका जो फेमग होता है उसका क्या करता है, अपटेक रिड्यूस कर देता है, एंड जो आपका कैल्शियम होता है उसका ट्रांसलोकेशन नहीं होने देता। ऑप्शन आपके दोनों भी करेक्ट है मेरे दोस्तों, वेरी गुड। तो इसका आंसर बहुत ज़्यादा सिंपल है, option D is the correct answer, both A as well as the B. एक चीज़ देखना, फेक कामक इसकी ट्रिक होने वाली है। सबसे खास चीज़, जब भी आपका मैंगनीज ज़्यादा होने वाला है, जब भी आपका मैंगनीज ज़्यादा हो जाएगा तब इसकी ट्रिक है फेकामक, इन तीनों की डिफिशियंसी दिखाई देना। अगर आपको एक आध प्लांट में इन तीनों की डिफिशियंसी दिखाई दे रही है मतलब मैंगनीज की टॉक्सिसिटी हो गई है, मैंगनीज ज़्यादा हो चुका है, ऐसे आप कह सकते हो। Very nice. Again the next question on your screen, effectiveness of the different wavelength of light on the photosynthesis is measured by. Just suppose you have a plant, ठीक है, and you just want to study this plant, ठीक है, ये आपके पास कोई तो प्लांट है, तो आपने यहाँ पर क्या रखा, आपने यहाँ पर एक प्रिज्म रखा। ये प्रिज्म थोड़ा सा प्रिज्म के शेप में ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, वेट अ सेकेंड। ये आपने यहाँ पर प्रिज्म रखा, आपने यहाँ से एक लाइट पास की जो कि अभी आपके आगे जाके मल्टीपल लाइट पास करेगी। तो इसके थ्रू आप क्या कर सकते हो मेरे दोस्तों, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम देख सकते हो। इसका एक रीज़न है कि हमारे जो प्लांट्स होते हैं वो सनलाइट की वजह से फोटोसिंथेसिस नहीं करते। अगर आप किसी प्लांट को शेड में भी रख दोगे तो भी वो क्या करेगा, अपना ज़िंदगी कंप्लीट करेगा। लाइक आपको पता है ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइट ब्रायोफाइट क्या होता है? ब्रायोफाइट ज़्यादा सनलाइट में नहीं रहता, वो थोड़ा सा आप कह सकते हो कि आपके पेड़ के नीचे भी आ सकता है, वाटर स्ट्रीम्स पे भी आ सकता है, क्योंकि वो एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम जो होता है वो वेवलेंथ के ऊपर डिपेंड करता है, not sunlight, not sunlight my friends. मेरे घर में भी एक प्लांट है जो कि वेवलेंथ के थ्रू फोटोसिंथेसिस करता है, not the sunlight. Next question, number of oxygen atoms required for the oxidation of two NADH2 molecules in the ATS। यहाँ पर क्या पूछा है? Oxygen, oxygen, number of oxygen atoms required. तो आपको एक चीज़ पता होगी कि आपका जो एच टू ओ होता है वो क्या करता है, फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होता है। फाइनल क्या होता है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होने वाला है। तो आपका जो टू N A D H two होता है मेरे दोस्तों, N A D H two, एक N A D H two के लिए कितना लगेगा आपको, एक ऑक्सीजन लगता है, ठीक है। तो अगर आपको दो N A D H two है आपके पास, तो आपके पास दो ऑक्सीजन भी लगने वाले हैं। तो इसका आंसर बहुत ज़्यादा सिंपल होने वाला है खुशवता जी। तो इसका आंसर ऑप्शन आपका B is the correct answer. एक N A D H two के लिए आपका एक ऑक्सीजन, दोनों के लिए आपकी दो लग जाएंगे। Very nice, option B is the correct answer. यही क्वेश्चन, यही क्वेश्चन आपके neet में आने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, arithmetic growth curve is represented by which of the following equation. मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, आपके पास दो type of the growth curves होते हैं। एक तो हो जाएगा अरिथमेटिक, अरिथमेटिक हो जाएगा, दूसरा आपका होता है जियोग्राफिक, जियोमेट्रिक। क्या होता है यार जियोमेट्रिक, या कौन सा होता है? ओके जियोमेट्रिक कहेंगे आप उसे, जियोमेट्रिक नहीं होता, जियोग्राफिक कौन सा होता है यार, तो जबान से फिसल रहा है शब्द, होता है ना कभी कभार किसी के पास, ठीक है आप एडजस्ट कर लेना। तो अरिथमेटिक के अंदर क्या होता है, एक सेल होती है, जियोमेट्रिक ही होता है क्या, ओके, एक सेल जो होती है वो ग्रो करती है और जो बाकी की सेल डिवाइड होती है अपना ग्रोथ का जो फिनोमेना होता है उसे लूज करती है। जियोमेट्रिक के अंदर सभी चीज़ें ग्रो करती रहती है। तो एक चीज़ देखना, इसके अंदर आपका जो ऑप्शन हो जाएगा third option is the correct option. Very good my friends, yes Khushbata ji, Pragyan, yes. तो आपका इसके अंदर की L T equals to L naught plus R T Q, यही ऑप्शन क्यू, क्योंकि आपकी जो ग्रोथ होने वाली, इसे मैं एन टी भी कह सकता हूँ, N T equals to N naught, N naught plus R T. क्यों? क्योंकि ये ग्रोथ प्लस जीरो प्लस आपका जो इक्वेशन था उसके अंदर आ जाएगी। C option is the correct answer. Very good. Then the next question on your screen, which of the following disease is the result of reflex action of medulla oblongata? Just suppose you are travelling in a bus, ठीक है, आप किसी गवर्नमेंट के ट्रांसपोर्टेशन के अंदर जा रहे हो एंड आप एक हिल के ऊपर ट्रैवल कर रहे हो, आपको एनजाइटी है एंड आपने बहुत भरपेट के खाना खाया, लाइक आपने चावल वगैरह खाई है, तो ऑब्वियसली चीज़ है आपको रिफ्लेक्स एक्शन आएगी। प्रणव कौन सी आएगी? आपको उल्टियाँ आएंगी, that is the vomiting. Vomiting जो होती है मेरे दोस्तों आपकी मेडुला ऑब्लांगेटा के थ्रू होती है। वेरी नाइस। मेडुला ऑब्लांगेटा आपको और, और क्या क्या करता है? आपका रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है, सही है, कार्डियोवास्कुलर सेंटर है, सही है, उसी के साथ वोमिट सेंटर है, करेक्ट है। तो जो उल्टियाँ होती है ये भी इसी के थ्रू होने वाली है, वोमिटिंग। एंड वोमिटिंग जो होती है अपना स्टमक का कंटेंट माउथ के थ्रू निकालना इसके अंदर आ जाती है। Very good. I have this problem, अरे सबको होती है मोस्टली। तो the following is the most suitable description for the trachea. Trachea जो होने वाला है मेरे दोस्तों, एक चीज देखना, जस्ट सपोज।
अगर आप एनाटॉमी में गए अगले साल, किसी का यहाँ से आपने काट दिया, ये नेक ही काट दिया, आपके पास दो ओपनिंग्स दिखेंगी। एक थी आपकी इसोफेगस की, जिसके थ्रू आपका खाना एंटर करेगा, दूसरी होती है आपकी ट्रकिया की। जो ट्रकिया होता है उसके अंदर C shaped incomplete cartilaginous rings होती है। So what is the what is the trachea? Trachea is the straight tube. Okay, trachea is the straight tube extending up to the mid thoracic cavity, यहाँ तक आएगा, ठीक है, and divides at the fifth thoracic vertebra. ये आपकी NCERT के अंदर दिया है। So this statement directly belongs to NCERT. Okay, divides at the T five level of vertebra. Yes, तो ऑप्शन आपका NCERT के अंदर दिया है मेरे दोस्तों। So option A is the correct answer. Very nice. Yes, esophagus is dorsal to the trachea. Yes, very good. Trachea के रिस्पेक्ट में क्या हो गया, तो ये, ये पूरे नेक के रिस्पेक्ट में वो डॉर्सली होता है। Next question, in which disease does a symptom of acute chest pain appear due to the enough due to the enough oxygen is not reaching the heart muscles? सबसे खास चीज ये आपका खास करके मिडल एज में होता है, ठीक है, बट किसी भी एज में, बचपन में, बड़े में, बूढ़ों में, कहीं भी हो सकता है। तो ये जो होता है इसके बीच में एक्यूट चेस्ट पेन लगता है, थोड़ा सा चमकने लगे जैसे लगता है, इसे हम कहते हैं अंजाइना पेक्टोरिस, क्योंकि रीजन होता है आपकी जो हार्ट की मसल्स होती है उन्हें इनफ ऑक्सीजन नहीं मिलता है हार्ट की मसल्स को। तो इसका एक कॉज हो सकता है एथेरोस्क्लेरोसिस, जिसकी वजह से आपको फर्दर हार्ट अटैक भी आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, जल्दी से। Which of the following is not a function of parathormone PTH? Parathormone is secreted by your parathyroid gland. Parathyroid gland ये आपका सिक्रेट हो जाएगा। यस, तो ये जो होने वाला है मेरे दोस्तों, ये आपका कैल्शियम लेवल के अंदर होता है। ये क्या होता है, हाइपर कैल्शियमिक होता है। आपके बॉडी फ्लूइड्स में क्या करता है, कैल्शियम की लेवल बढ़ाता है। तो ये क्या करेगा, हो सके वहां से कैल्शियम को निकालेगा। तो ये नॉट द फंक्शन पूछा है, नॉट द फंक्शन के अंदर क्या आ जाएगा, increase the calcium level in the blood, correct है। Increase the calcium absorption from the gastrointestinal tract, correct है। Decrease the movement of calcium to the bones, correct है, मतलब बोन्स का रीअब्जॉर्प्शन करेगा। ऑप्शन बी इनकरेक्ट है, decrease the reabsorption of calcium from the renal tubules. नहीं मेरे दोस्तों, ये क्या है, ये हाइपर कैल्शियमिक है। बॉडी फ्लूइड्स के अंदर आपका कैल्शियम बढ़ाएगा तो मैक्सिमम ये क्या करेगा, यहाँ पर आपका इंक्रीज करेगा reabsorption. So option B is the incorrect option. Very nice. Then the next question on your screen my friends, which of the following state of the elements delays flowering if their concentration in plants is low? Delays the flowering, इसकी एक ट्रिक है मेरे पास, डिलेज दी फ्लावरिंग, अगर ये नहीं होंगे तो फ्लावरिंग नहीं होगा। जल्दी से डिलेज दी फ्लावरिंग कौन सा होने वाला है, जल्दी जल्दी जी। डी है ऑप्शन, नाइट्रोजन है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम, सल्फर है, नाइट्रोजन क्या है, वेरी गुड। इसकी एक ट्रिक मेरे पास है मेरे दोस्तों, अच्छे से देखना।
अच्छे से देखना, मॉनसून नहीं होगा, ठीक है, that is the molybdenum, nitrogen and the sulphur. Monsoon नहीं होगा, नहीं होगा तो फ्लावरिंग नहीं होगी, तो फ्लावरिंग नहीं होगी, ये चीज़ अच्छे से याद करना। मॉनसून नहीं होगा तो नहीं होगी आपकी फ्लावरिंग, मानसून नहीं होगा तो आपकी फ्लावरिंग नहीं होगी। Yes, Monday to Sunday no flower, ऐसा नहीं करना यार। मानसून नहीं होगा तो फ्लावरिंग नहीं होगी, आप ऐसे याद कर सकते हो। तो option is very simple, option B is the correct answer. Then the next question on your screen my friends, you just have to choose the correct match. The question is very simple, just try to solve it. The first match is the inspiratory capacity. So what is the meaning of inspiratory capacity? How much you can inspire एक capacity के अंदर. So very simple thing is you just have to calculate tidal volume, that is the 500 ml plus your inspiratory reserve volume. ये आपकी maximum capacity हो सकती है. Okay. Then the second thing is your expiratory capacity. You just have to choose tidal volume plus expiratory reserve volume, that is the uh, आप फोर्सफुली कितना एक्सपायर कर सकते हो, that is the expiratory reserve volume. So option इसके अंदर आपका आ जाएगा. The vital capacity और the functional residual capacity, functional residual capacity इसके बीच में आपका आ जाएगा E R V, that is the expiratory reserve volume plus your residual volume, ठीक है। And the last thing we just have to discuss is your vital capacity equals to expiratory reserve volume plus tidal volume plus I R V. मतलब क्या कि आप कितना वाइटल कैपेसिटी अंदर कर सकते हो। सो ऑप्शन कौन सा मैच करेगा ये आपको चूज करना है। बी मैच करेगा क्या? हो सकता है बी या सी हो सकता है। The part of the large intestine which appears as a blind sac and harbours some microorganisms. Actually this is the part of large intestine, the most important thing, and it is a blind sac, that is the blind sac, छोटी सैक होती है एंड इसके बीच में इलियोसिकल वाल्व्स भी होती है जो कि आपका बैकफ्लो को प्रिवेंट करती है। तो it is this part is called as the caecum, ठीक है। Caecum harbours some microorganisms which are symbiotic, which are symbiotic मतलब हमारे लिए हेल्पफुल होती है, हमारे लिए हेल्पफुल होती है मेरे दोस्तों। क्यों? क्योंकि हमारे डाइजेशन के अंदर रोल करेगी, हमारे लिए थोड़ा सा प्रोडक्ट डाइजेस्ट करा के दे देगी, जो अनडाइजेस्टेड पार्ट होता है लाइक उससे कर देगी। एंड ये जो होता है मेरे दोस्तों, ये आपके कैटल्स वगैरह के अंदर भी होती है, जिनके अंदर सेल्यूलोज डाइजेशन अच्छे से हो जाता है, cellulose digestion. Very good. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, सिट्रस कैंकर कौन सा डिसीज है? आपके एनसीईआरटी के अंदर दिया है सी टी सी टी मतलब क्या? सी मतलब क्लोरेला, क्लोरेला, ठीक है। टी मतलब टाइफॉइड, टाइफॉइड दिया एनसीईआरटी का, ठीक है। सी मतलब सिट्रस कैंकर, सिट्रस कैंकर है।
एंड टी मतलब कौन सा है, टाइफॉइड दिया है। एंड टी मतलब कौन सा है दूसरा, लास्ट वाला टी NCERT का, ठीक है। बाकी वैसे तो टी से बहुत आ जाएंगे, बट NCERT का कौन सा, टेटेनस, टेटेनस, ठीक है, टेटेनस आ जाएगा। टेटेनस भी एक बैक्टीरियल डिसीज होता है ना। तो ये चार डिसीजेस है जो कि आपके बैक्टीरियल डिसीजेस हैं। सी टी सी टी, तो ऑप्शन कौन सा, chlorella, typhoid, citrus canker as well as the tetanus are the bacterial diseases. Okay, next question आपकी स्क्रीन के सामने, which of the following is called correct about the non living objects. Living world का क्वेश्चन है, लिविंग वर्ल्ड का सिंपल क्वेश्चन, जल्दी से, जल्दी जल्दी, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। Correct about non living things, doesn't grow, yes करती है, ग्रो करती है, तो ये ऑप्शन आपका इनकरेक्ट होने वाला है। तो इंट्रिंसिक ग्रोथ, अंदर से ग्रो करती है, नहीं। तो एक्सट्रिंसिक ग्रोथ करेक्ट है, ठीक है। एक्सट्रीम इंट्रिंसिक ग्रोथ आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स करते हैं। डजंट ग्रो नहीं ग्रो करती है, क्योंकि यहाँ पर हम मास के कंपैरिजन में बात कर रहे हैं। जो बहुत एक्सट्रिंसिक एंड इंट्रिंसिक ग्रोथ नहीं मेरे दोस्तों, ये इंट्रिंसिक नहीं करती। तो only option matches that is the option C. Non living things की ग्रोथ बस एक्सटर्नल होती है, इंटरनल नहीं होती है, इस चीज को याद कर लो। Next question, respiratory organs like the gills, book gills, book lungs और the tracheal system are found in the phylum. This is the largest phylum, this is the largest phylum. And जो आपके एनिमल स्पीसीज है उनमें से टू थर्ड स्पीसीज इससे ही बिलोंग करती है। How much? Two third species belongs to this phylum itself. So it is a phylum of your insects that is also called as the Arthropoda. Yes, that is called as the Arthropoda. So Arthropoda is the largest phylum and जिसके अंदर क्या होता है मेरे दोस्तों, आपके gills, book gills, book lungs और द ट्रैकियल सिस्टम इसके बीच में होती है। एंड सबसे पहले रेस्पिरेटरी सिस्टम अच्छे से डेवलप इनके अंदर ही हुई थी। Very good. Next question on your screen, Nissl granules are located in. Okay, the question is very simple. Nissl granules are made up of your rough endoplasmic reticulum plus your proteins. ठीक है, इनकी वजह से बनी होती है आपके निजल ग्रैन्यूल्स। ये जो होते हैं ये आपके, ठीक है, मैं डायग्राम थोड़ी सी गंदी ड्रॉ कर रहा हूँ, स्टिल मैनेज कर लो। ये आपके नॉर्मली साइटॉन प्लस डेंड्राइट्स, साइटॉन मतलब क्या, सेल बॉडी आप कह सकते हो, और आपका जो डेंड्राइट्स होता है उनके अंदर प्रेजेंट होने वाली है। तो ये जो होता है, मैं डायग्राम्स इतनी गंदी क्यों ड्रॉ कर रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास वक्त कम है, हम जल्दी जल्दी सॉल्व करेंगे। तो Nissl granules are also present in your dendrites, dendrites के अंदर भी होती है। And depending upon the number of dendrites there are the number of type of the nerve cells present. Okay, next question आपकी स्क्रीन के सामने है, आपके सामने एक डायग्राम है। You just have to choose the correct option regarding the diagram. Visible है? Is the question is visible और not? Is the question is visible और नॉट? आई थिंक विजिबल है, क्योंकि मेरे फ़ोन में तो विजिबल है, मेरे फ़ोन में तो विजिबल है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैं जूम नहीं कर सकूंगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Please try to solve it. Okay, let's find out the answer. What is the option A? What is the option A? ये जो आपका ए होने वाला है मेरे दोस्तों, ये आपका क्या होने वाला है? पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल होने वाला है। ये क्या है? ये आपका पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल हो जाएगा। जो आपका बी दिया है दैट इज द ई, ये आपका बी, ये आपका इंटर डबलेट ब्रिज है। यस, जूम इट। ओके, यहाँ पर मैं जूम करूंगा और आपको मैं दिखा दूंगा, ठीक है। ये जो है मेरे दोस्तों, ये आपका इंटर डबलेट ब्रिज होने वाला है। सी जो है, सी अंदर आपका क्या मैच करेगा, जल्दी से देख लो, ये आपका सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल हो जाएगा। एंड जो डी है वो आपका रेडियल स्पोक होने वाला है। तो ऑप्शन आपका मैच करेगा आपका, very good very good, option आपका सी मैच करेगा, सही बात है। तो इसके अंदर आपका option C is the correct answer. Next question on your screen, water constitutes dash dash percent of the total cellular mass. एक चीज देखना, अगर आपके बॉडी में से वाटर मास 50% से कम हो गया तो आपकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी यहाँ पर लोअर हो जाएगी या तो थम ही जाएगी। The natural, the normal percentage of the water, that is the total cellular mass with respect to the cell. यहाँ पर हम ह्यूमन बॉडी की बात नहीं कर रहे, we are not talking about the human body, we are just discussing about the cellular mass, that is the single cell और the multi multi cells. So it is a 90% cells are made, नहीं, not the 50%, 90% of the cellular mass is constituted by your H2O, that is from your, that is from your water, my friends. So if the water percentage is getting lower by the less than the 50%, then the metabolic activities get directly lower or the decrease. Next question on your screen, my friends. In mitosis, the centromere split and the chromatid separate during. You just have been asked about the centromeres in the mitosis. Okay, so what is the meaning of centromeres? आपको पता है, ठीक है। और ये क्या करते हैं, स्प्लिट करते हैं, यानी आपकी ऑपोजिट पोल पर जाके क्या करती है, डिकंडेंस हो जाती है। क्या होती है, ऑपोजिट पोल पर जाके डिकंडेंस हो जाती है टीलोफेज के बीच में। तो इसका आंसर आपका anaphase. The centromere split and chromatid separate during the, यहाँ पर anaphase should be the correct answer. Very good my friends, proud of you, yes, love you guys, very good very good, just proud of you. Next question on your screen, a particular mineral element the P activates various enzymes, especially nitrate reductase. Simple question है, नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म, नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म, ठीक है। आपको एक चीज़ पता होगी, आपका जो नाइट्रोजनेज होता है वो आपका मॉलिब्डेनम आयन प्रोटीन होता है, ठीक है, वो इस चीज़ से बना होता है। तो इसका आंसर क्या होने वाला है, जल्दी से try to solve this question. Very good, so this is the molybdenum. जो आपका नाइट्रेट रिडक्टेज वगैरह होने वाला है, जो कि आपका नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है, उसके अंदर आपका मॉलिब्डेनम बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। So option B is the correct answer. Next question, the serum has all of the following except. What is the meaning of serum? Blood minus clotting factors, ठीक है, ब्लड माइनस क्लॉटिंग फैक्टर्स जो हो जाएगा उसे हम कहते हैं सीरम। आपने पढ़ा होगा serum institute, serum institute is located in the Pune ना, पुणे, यस पुणे में होता है, जो कि बहुत बड़ा है अपने टर्म्स में।
बहुत चाय ठंडी हो गई यार, सेशन खत्म होते के बाद पहले जाके चाय पीऊंगा। वेरी गुड। तो इसका आंसर आपका क्लॉटिंग फैक्टर है, इसका आंसर आपका क्लॉटिंग फैक्टर होने वाला है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, which of the following is not a part of renal tubules? Renal tubules का कौन सा पार्ट नहीं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, 5 स्टार लगा लो इसे, 5 स्टार लगा लो, ये क्वेश्चन neet में आ सकता है। ओके, यहाँ पर दिया है आपको option PCT, proximal convoluted tubule, correct है, ये पार्ट है, डीसीटी पार्ट है, लूप ऑफ हेनले पार्ट है, असेंडिंग डिसेंडिंग लूप दोनों भी पार्ट है। But glomerulus, glomerulus is a tuft of capillaries, it is a tuft of capillaries मेरे दोस्तों, ठीक है, जो कि आपका होता है इनसाइड बाउमैन्स कैप्सूल, इसके बीच में बाउमैन्स कैप्सूल्स के बीच में होता है। So it is not a part of renal tubule, it is a part of arteries, that is a renal artery. Renal artery will divide into the glomerulus. After that, that is from the afferent and will get converted into the efferent. That is the simple role of glomerulus. It is not a part of renal tubule. Okay, got it? It is not a part of renal tubule. Okay. Again, the next question on your screen, my friends, photosynthesis is बच्चा क्वेश्चन, आप इसे बचपन में सॉल्व कर सकते हो, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। The question is very basic. The question is very simple and the basic. Photosynthesis, as you know my friends, photosynthesis में क्या होता है, एक वेवलेंथ होती है C three, C play, C four plants के लिए। उस वेवलेंथ पर आपकी दो सिस्टम्स होती है, एक तो साइक्लिक हो जाएगी, एक दूसरी होती है नॉन साइक्लिक, ठीक है, वो आपकी एक्टिवेट होती है, काम करेगी। एंड द सनलाइट की जो एनर्जी होती है, it will get converted into, it will get converted into your chemical energy, that is starch synthesis, that is starch synthesis. And इसे मैं ग्लूकोज भी कह सकता हूँ, इसे मैं शुगर कह सकता हूँ, खास करके ग्लूकोज नहीं शुगर। तो फिजियोकेमिकल प्रोसेस होती है, ठीक है, मतलब फिजियोलॉजिकल भी होती है ना आपकी, केमिकल भी होती है। In males FSH stimulates, the very important question is, okay, uh, सबसे खास चीज gonadotropin releasing hormone is secreted by your hypothalamus. It will, uh, it will lead to the, you can say, uh, LH and the FSH, LH as well as the FSH from your anterior pituitary. FSH will act on your Sertoli cells, Sertoli cells, ठीक है, Sertoli cells will secrete some factors which help in spermatogenesis, which help in the spermatogenesis. So option which get match is the Sertoli cells, जो कि सिक्रेशन करती है। स्पर्मेटोगोनिया इंटरस्टिशियल सेल्स नहीं, इंटरस्टिशियल दूसरा नाम होता है लेडिग सेल्स, लेडिग सेल्स इनका दूसरा नाम होता है। So option A gets match to the answer. Very good. The next question, milk yield primarily is dependent upon. Okay, एक चीज देखना, अगर आपको ब्रीडिंग कराना है, आपको क्या करना है, ब्रीडिंग कराना है। ब्रीडिंग मतलब क्या, क्रॉस कराना है। कोई भी एनिमल का अगर आपको क्रॉस कराना है तो कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स आप देखोगे? सबसे पहली चीज़ क्वालिटी ऑफ ब्रीड देखोगे। मतलब क्या, एक हाई मिल्क क्वालिटी जो होती है फीमेल के अंदर, जो कि ज़्यादा दूध बनाए, ज़्यादा मिल्क का सिक्रीशन करे, वो फीमेल के अंदर सुपीरियर है।
एंड एक एलाइट बुल, एलाइट मतलब क्या, ताकतवर, और जिसके बीच में कोई डिसीज नॉर्मली नहीं होता, रेजिस्टेंट होता है, वो ताकतवर बुल। ऐसे को हम क्वालिटी को क्या करेंगे, क्रॉस कराएँगे। So quality of breed is the primarily dependent होती है मेरे दोस्तों, मिल्क यील्ड। यस, जैसे कि हमारे यहाँ पर जर्सी है, जर्सी काउ जो है वो हमने ब्रीडिंग से बनाई थी, सुपीरियर वैरायटीज हमने बनाई थी। जर्सी काउ अच्छा दूध देती है, ज़्यादा देती है। ये आपकी NCERT की लाइन है as it is. Please try to solve this question. The number of chloroplast in the Chlamydomonas is dash dash and in the mesophyll cells it ranges between. What are the number of chloroplast in the Chlamydomonas as well as the in the mesophyll cell? So the answer is very simple. चलो कमेंट सेक्शन के अंदर बता दो। सुधाकर, लक्ष्मी, उसके बाद कौन है, के जी नीट हेल्पर, अक्षरा, प्रणव है, शोभना है। वेरी गुड माय फ्रेंड्स, चलेगा। तो इसका आंसर बहुत ज़्यादा सिंपल है। क्लाइमेडोमोनास के बीच में मेरे दोस्तों इसका नंबर वन तक वैरी करता है, वन वन टू ऐसा हो सकता है। एंड मेसोफिल के अंदर वो ट्वेंटी से लेकर फोर्टी होता है। सो ऑप्शन कौन सा मैच करेगा, ऑप्शन डी, ऑप्शन डी आपका मैच करता है, ठीक है। बी नहीं बेटा, बी नहीं है, आपका ऑप्शन डी मैच करेगा। क्लाइमेडोमोनास के अंदर वन हो सकता है number of chloroplast. Number of chloroplast is depend upon the type of cell, ठीक है, ये आपके टाइप ऑफ सेल के ऊपर डिपेंड करेगा। Even in plants also, plants के अंदर भी आपका टाइप ऑफ सेल के ऊपर डिपेंड करेगा। Then next question on your screen my friends. Okay, तो question is very simple, the question is very simple, you just have to choose the correct answer. Okay, you will not able to see the options, but still हम इसे यहाँ पर ही सॉल्व कर लेंगे। Different cells have different sizes, arrange the following cells in ascending order of their size. तो आपको बताना है कि सबसे कम साइज किसकी है। Okay, mycoplasma, ostrich cell, human RBCs and the bacteria. So as you know the mycoplasma is the PPLO like organism, तो सबसे कम उसकी ही होने वाली है, ठीक है। तो उससे ज़्यादा आपका होने वाला है आपका bacteria, that is the option four. उससे ज़्यादा आपका होने वाला है human RBC, that is the आपका सेवन हो जाएगा, सेवन यू एम। एंड उससे सबसे ज़्यादा आपका होने वाला है ऑस्ट्रिच एग, जो कि आपका, अ, सेंटीमीटर के अंदर होता है, सेवन से लेकर फिफ्टीन सेंटीमीटर तक। तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा, one four one four three one, one four नहीं नहीं one four three two, one four three two कौन सा मैच करता है? नहीं, यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा, बट हमने अच्छे से सॉल्व किया है। ओके, ऑप्शन ए ही मैच करेगा, कोई बात नहीं, चलेगा। Very good, one four three two is the correct answer. Very good my friends, proud of you. You just have given a diagram. Okay, so first आपको बताना है कि ये कौन सा ऑर्गेनिज्म है, ये ऑर्गेनिज्म मतलब इसका नाम क्या बताना है। सेकेंड थिंग, ये जो सेल है, ये सेल का नाम बताना है, that is the B option. And ये जो इसके ऊपर लेयर है, ये कौन सी लेयर है आपको बताना है, that is the A option. जल्दी से कौन सा ऑप्शन है इसका, ऑर्गेनिज्म कौन सा है? ऑर्गेनिज्म भैया एनाबिना है, एनाबेना है। ओके, एनाबेना नॉस्टॉक जो कि आपका हो जाएगा, इसके बीच में होता है, सही बात है। तो ये जो मेरे दोस्तों, ये जो ऑप्शन ए है, ये आपकी म्यूसिलाजिनस है शिट, म्यूसिलेजिनस शीथ है, ठीक है, करेक्ट है। एंड जो बी है वो आपकी हेटेरोसिस्ट होने वाली, हेटेरोसिस्ट जो कि आपका नाइट्रोजन का फिक्सेशन कराती है। तो the option which get is match is the option D. Option D is the correct option my friend. Next question, you just have to choose this correct option. तो question is very important, important question, अच्छे से सॉल्व करना। एंड अगर आपने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया तो जल्दी से जाके वो भी कर दो, अच्छे से सॉल्व करना हो जाएगा। मैंजीफेरा इंडिका और is the family of mango. Mango की फैमिली कौन सी है? मैंगो की फैमिली, अरे मैंगो की पूछा है, एनाकार्डियसी नहीं है क्या? एनाकार्डियसी नहीं है, हाँ एनाकार्डियसी है भैया, ओके। उसी के बाद आपको बताना है मेरे दोस्तों कि उसका ऑर्डर कौन सा है। ऑर्डर, ऑर्डर आपका सेपेंडेल्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, एनाकार्डियसी हो जाएगा, सेपेंडेल्स हो जाएगा। अगर मैं क्लास की बात करूँ तो आपका मैंजीफेरा इंडिका के अंदर आपका डाइकोट, ओके, क्लास पूछा है डाइकोटिलेडन, ओके। एंड पोएसी आपका ट्राइटोकेम एस्क्यूएशम के बीच में आ जाएगा फैमिली। ऑर्डर आपका पोएल्स एंड मोनोकोटिलेडन्स के बीच में आ जाएगा। So option B gets match my friends. Option कौन सा मैच करता है? ऑप्शन आपका बी मैच करेगा इसके बीच में, करेक्ट है, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। You just have to choose the incorrect option. जल्दी से, जल्दी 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 इनकरेक्ट ऑप्शन चूज कर लो। ट्राइपेनोसोमा स्पोरोजोआन, करेक्ट, स्पोरोजोआन है। स्लीपिंग सिकनेस, स्लीपिंग सिकनेस इसकी वजह से आता है आपको, करेक्ट है। प्लैंकटन जो होता है वो आपका पैसिवली फ्लोट करेगा, पैसिवली फ्लोट करेगा, करेक्ट है, करेक्ट है मेरे दोस्तों। Option C Gonyaulax chitinous cell wall, incorrect है। काइटिनस सेल वॉल आपके फंजाई के अंदर होता है। गोनालैक्स आपका क्या होने वाला है? गोनालैक्स आपका रेड टाइड होता है। क्या होता है? गोनालैक्स आपका रेड टाइड फॉर्म कर देगा। तो इसका ऑप्शन आपका ये इनकरेक्ट होने वाला है। So option which is incorrect is option C. So correct option for this question is option C my friends. Very good. Hey Siri, please turn off the power saving mode. Okay, very good my friends, बहुत बढ़िया। हम आगे मूव करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करने वाले हैं आपके सामने। Identify the mismatch among the following, जल्दी से मिसमैच अमंग द फॉलोइंग, आपको गलत स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है। ओके, ये आपका आउट ऑफ एनसीईआरटी क्वेश्चन है, will skip this question. Reptiles cleidoic eggs, कोई हमें रिश्ता नहीं है, ठीक है। एम्फीबियंस नहीं, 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 बट इसका आंसर आपका ऑप्शन बी होने वाला है। एम्फीबियंस के पास एपिडर्मल स्केल्स नहीं होती है, इस चीज़ को याद करो। आउट ऑफ एनसीईआरटी स्किप ही करेंगे। Next question, which of the following is the characteristic of same phylum. Question difficult है। ये ताकत। Hello artist Ashika, a very good morning. Difficult है, अगर आपके बीच में सच में ताकत है तो सॉल्व करके दिखा दो। एक सच्चे neet एस्पिरेंट हो, एक योद्धा हो तो ट्राई करके दिखा दो जल्दी से। एक योद्धा हो तो ट्राई कर लो।
Which set of characters belongs to the same phylum? Question बहुत सिंपल है मेरे दोस्तों। फर्स्ट ट्रू सिलोमेट्स जैसे मेरे को पता है वो एनिलिडा है, ठीक है, एनिलिडा है, एंड नेफ्रिडिया है वो भी आपके एनिलिडा के बीच में होने वाला है। तो अगर मैं कहूँ कि कौन से आपके सेम फाइलम से है, सो ऑप्शन आपका ए करेक्ट होने वाला है, ऑप्शन आपका ए ऑप्शन करेक्ट होने वाला है। दोनों चीज़ आपके एनिलिडा से बिलोंग करेगी। एनिलिडा के अंदर आपका अर्थवर्म वगैरह हो जाएगा, मतलब क्या, जिसके बीच में आपका एनालिड्स होता है, लाइनस मतलब छोटी रिंग्स होती है। Yes yes K G NEET helper. Next question, which of the following is the structural and the functional unit of the liver? What is the meaning of structural? Structural मतलब यही इसी चीज़ से बना होता है, एंड फंक्शनल मतलब यही चीज़ें फंक्शन भी करती है। वेरी गुड, इसका आंसर क्या है? सही है, सही है, सही है। इसके ऊपर आपका हेपेटिक लोब्यूल्स होता है, इसके बीच में आपकी हेपेटिक सेल्स होती है, हेपेटिक सेल्स होती है जो कि आपके कॉर्ड्स के फॉर्म में अरेंज होती है। इसके ऊपर एक थिन कनेक्टिव टिश्यू होता है, थिन कनेक्टिव लेयर होता है। Excuse me, sorry for the inconvenience. इसके ऊपर क्या होता है, थिन कनेक्टिव लेयर होता है जिससे कि इसे कवर करता है। सो ऑप्शन आपका मैच करने वाला है, that is the option B is the hepatic lobules. Very correct. Then the next question on your screen my friends, the most notable disease caused by the prions are. The question is very simple. The most notable disease caused by the prions are is the BSE. As we know, that is the bovine spongiform encephalopathy, and is commonly called as the mad cow disease in the cattle, and it is the analogous to the variant of CR Jacob, Jacob हो जाएगा डिसीज। तो कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? जल्दी से सॉल्व करो इस क्वेश्चन को। The most notable disease caused by the prion. देखो मैं NCERT का क्वेश्चन है ना, तो NCERT मुझे मुंह जबान याद है, NCERT मेरी मुंह जबान याद है मेरे दोस्तों, देख लो। तो अगर मेरे सामने क्वेश्चन भी आ रहा है ना तो मेरे को ऑप्शन देखने की भी जरूरत नहीं है, मैं इतने आराम से इसे सॉल्व कर सकता हूँ। The most notable disease is the BSE, commonly called as the mad cow disease, and analogous हो जाएगा C R Jacob disease. Option C, okay, option C yes correct है, इसका ऑप्शन सी होने वाला है। ऐसे ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपके neet में पूछे जाते हैं। Next question on your screen my friends, you just have to choose the incorrect option. Choose the incorrect option from the following. The question is very simple. Jawless fishes have 6 to 15 pairs of gill slits. Uh, jawless fishes के पास मतलब अज्ञाता, करेक्ट है, correct. Reptiles have 3 chambered heart except crocodile and the cleotic eggs. Cleotic eggs होती है बट हमें याद करने की जरूरत नहीं है, पर क्रोकोडाइल के अंदर आपका 4 चेम्बर्ड हार्ट होता है, कोई भी ऑप्शन आपका करेक्ट है। Okay, chordates have solid dorsal nerve cord and the notochord. नहीं, नोटोकॉर्ड होता है बट यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर हॉलो होता है, सॉलिड नहीं होता है। तो ऑप्शन 3 आपका इनकरेक्ट है। Chordates and the cephalochordate are often referred to as the protochordates, correct है मेरे दोस्तों। सो ऑप्शन ए भी करेक्ट है। तो ऑप्शन आपका सी इनकरेक्ट है, यहाँ पर आपका हॉलो होना चाहिए था। Very nice my friends, proud of you, proud of you my friends. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, plants with the edible roots are.
एडिजेबल रूट्स, इडाइबल रूट्स आप कह सकते हो, एडिजेबल कहना अच्छा नहीं रहेगा। जल्दी जल्दी जल्दी, सिंपल क्वेश्चन है। बनियान एडवेंटिशियस रूट्स निकाल दो। आ, मेज, मेज की हम रूट्स नहीं खाते खास करके। रेडिश का और राइजोफोरा, राइजोफोरा के रेस्पिरेशन के लिए होते हैं। कैरेट, कैरेट के बीच में आपका विटामिन ए का प्रिकर्सर होता है। रेडिश भी खा सकते हो। स्वीट पोटैटो जो होता है वो आपका एडवेंटिशियस रूट्स का एक आपका होने वाला है जिसे हम खा सकते हैं। एडिबल कहते हैं मतलब क्या, खाने लायक, खाने लायक। एक सिंपल सा क्वेश्चन था कि आप इसे क्या क्या खा सकते हो। राइजोफोरा नहीं खाते, मेज की आप रूट्स नहीं खाते, बनियान के नहीं खाते। सो ऑप्शन आपका D is the correct answer. D आपका ए ए दिख रहा है but D is the correct answer. Very good. Then the next question on your screen my friends, which of the following is not the feature of cardiac muscle? Is not the cardiac, not the feature. जल्दी से, जल्दी जल्दी आराम से कर दो, हमने बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की है। तो एक चीज़ देखना, कार्डियक मसल जो होता है मेरे दोस्तों आपका एक कॉन्ट्रैक्टाइल टिश्यू होने वाला है, तो इसके बीच में आपका इंटरकैलेटेड डिस्क होने वाली है, ठीक है। इंटरवर्टिब्रल डिस्क कहीं तो दिया है, कौन सा ऑप्शन है मेरे दोस्तों इसका आंसर? ओके चलो सॉल्व करते हैं। They show branching pattern, yes correct है, क्योंकि जब एक धड़केगा तब दूसरा धड़केगा, दूसरा धड़केगा तब आपका तीसरा धड़केगा। Stimulation received by one cell is passed by the to the neighboring cell with the help of intercalated disc, correct है। They are striated in the nature, yes, they are not smooth in the nature, but option A is the incorrect option क्योंकि इनके बीच में इंटरकैलेटेड डिस्क होता है, नॉट इंटरवर्टिब्रल। क्या होता है? इंटरकैलेटेड डिस्क हो जाएगा। क्या क्या आंसर है आपके? ओके, किसी का तो मैसेज आया था मुझे, मैंने देखा कि यार क्या है, तो क्योंकि जोमेटो ऐसे करे कि पिज़्ज़ा ऑफर फॉर यू। अरे पिज़्ज़ा की ऑफर तो दे दोगे बट मेरे पास पैसे ही नहीं है ना ऑर्डर करने के लिए। कुछ ऐसी ऑफर दे दो कि यार फ्री में ही आप पिज़्ज़ा बांट रहे हो तो मज़ा आ जाएगा। Yes, next question on your screen my friends, you just have to choose the options which represent the family of Solanaceae. That is your potato family, that is your potato family. Please do it right now. अच्छे से करना रे, अच्छे से करना। तो सोलांसी जो होने वाला है, जो कि आपका नाइट शेड होता है मेरे दोस्तों, ऑर्डर आपकी सोलांसेस इसके बीच में होने वाली है। तो ये जो होता है मेरे दोस्तों आपका फूड के लिए सबसे खास करके होने वाला है। एंड ये जो है आपका सोलांसी के अंदर सबसे मेरा फेवरेट प्लांट आता है, कौन सा? टोबैको। सबसे ज़्यादा फेवरेट प्लांट मेरा टोबैको भी इसी के अंदर आता है। तो, अ, पोटैटो, रेंजर, ल्यूपिन नहीं, ल्यूपिन को कहाँ पर डाला है यहाँ पर, ठीक है। अ, सन हेम्प को, चिली को, ओके ठीक है बेटा यहाँ पर निकाल दो, ठीक है। एंड इंडिगोफेरा टोमेटो, डटोरा, डटोरा वगैरह इंडिगोफेरा डाई है। ऑप्शन ए मैच करेगा, ऑप्शन ए मैच करेगा। Belladonna, ashwagandha, petunia. Option A should be the correct answer, option A should be the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, companion cells are present in the phloem of. एक चीज देखना, companion cells are associated with the sieve cells.
Sieve cells, ठीक है। ये जो होते हैं सिव सेल्स के अंदर लोडिंग अनलोडिंग कराते हैं, loading as well as the unloading of the sugar कराते हैं। तो it is a characteristic of your flowering plants, ठीक है। ये आपके फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर होती है। एंड आपके फ्लावरिंग प्लांट्स कौन से? आपके angiosperms. And albuminous cells are present in your gymnosperms and the companion cells are present in your angiosperm. That is the major difference you can say. So option D नहीं, D नहीं, option C is the correct answer. Option C is the correct answer मेरे दोस्तों। कितना बेसिक क्वेश्चन है, कंफ्यूज मत करो। नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्टिलाइजेशन कॉकरोच के बीच में कैसे होता है? ओके, तो स्पर्मेटोफोर्स, स्पर्मेटोफोर्स, स्पर्मेटोफोर्स ये क्या होते हैं? मेल के अंदर स्पर्म्स इकट्ठा किए जाते हैं। एंड ये जो होते हैं कॉपुलेशन के वक्त, ठीक है, जब भी ये एक दूसरे के साथ कॉपुलेट करते हैं तब ये फीमेल के अंदर छोड़े जाते हैं, ठीक है। फीमेल के अंदर इसे स्टोर किया जाता है स्पर्मेथिका के थ्रू, स्पर्मेथिका के थ्रू, ठीक है। एंड ये जो होता है मेरे दोस्तों फिर बाद में जाके ओवम्स को फर्टिलाइज करता है। जो फर्टिलाइज एग्स होते हैं वो यूथका के अंदर स्टोर होते हैं। एंड वो जो होते हैं उनका नंबर नाइन टू टेन होता है, हर एक के अंदर फोर्टीन टू सिक्सटीन आपके फर्टिलाइज एग होते हैं। तो इसका आंसर बहुत ज़्यादा सिंपल है, that is the internal fertilization होता है। क्या करते हो? पॉपुलेट करते हैं, मतलब एक कॉकरोच दूसरे कॉकरोच के साथ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन टाइप आपका करेगा। Next question on screen, vessels differs from your tracheids, internal cavity भी होती है इनके अंदर, ठीक है। वेसल्स जो होने वाले हैं आपके ट्रैकिड्स के थ्रू कैसे डिफर करते हैं, वेसल्स और ट्रैकिड्स कैसे डिफर करते हैं? So the very important thing is being living, नहीं, vessels are not living. Enucleated conditions not correct, incorrect है, ऑल ऑफ द वो इनकरेक्ट है। Presence of perforation plates at the both the ends, yes मैंने आपको डायग्राम के थ्रू दिखाया है ना, दोनों एंड में परफोरेशंस है, तो ऑप्शन आपका मैच करेगा, that is the B option. कौन सा ऑप्शन मैच करेगा? ऑप्शन बी। दोनों एंड में परफोरेशन होते हैं मेरे दोस्तों, तो option that gets match is your option B. Very good. The next question on your screen my friends, last few questions will solve within ten minutes और within five minutes. Please be patient, please be patient, हम आगे बहुत अच्छे से बढ़ेंगे। During muscle contraction what could be the correct sequence? During the muscle contraction, muscle contraction के बीच में मेरे दोस्तों सीक्वेंस क्या होता है? सबसे पहले अगर मैं चीज़ बता दूं तो सबसे पहले आपका एक एसिटाइल कोलाइन आएगा, दैट इज द ट्रांसमीटर आप कह सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बी लिख देता हूँ, उसके बाद रिलीज ऑफ कैल्शियम आयंस होगा सार्कोप्लाज्मा रेटिकुलम के थ्रू, सार्कोप्लाज्म के बीच में, तो उसके बाद आपका होने वाला है बी ए, तो ये ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद स्लाइडिंग नहीं होगी, उसके बाद ब्रेकडाउन हो जाएगा एटीपी का क्रॉस ब्रिज बनाने के लिए, तो उसके बाद मैं लिखूंगा आपका आ जाएगा डी, द लास्ट में होगा आपका सी, ठीक है। तो ऑप्शन आपका होने वाला है बी ए डी सी, तो option correct match is the option D. Yes yes, option D आपका करेक्ट होने वाला है। Only five to ten minutes my friends, after that will complete our session. Yes fine, okay. Then the next question on your screen.
Which of the following is correct about metaphase first? You just have been asked about the metaphase first. Metaphase first के अंदर क्या होता है, जल्दी से try to solve this question. इसके बीच में आपको कुछ पर्टिकुलर ऑप्शन दिए हैं, जल्दी जल्दी जल्दी। कि यूनिवैलेंट्स आपके अरेंज किए जाते हैं इक्वेटर पर, बायवैलेंट्स किए जाते हैं, नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम्स की एक पेयर फॉर्म की जाती है, एज स्पिंडल फाइबर्स अटैच होते हैं क्रोमोमियर पर। यहाँ पर आपका सेंट्रोमियर होना चाहिए था, नॉन होमोलोगस नहीं होता, होमोलोगस होता है, यूनिवैलेंट्स नहीं होते, बायवैलेंट्स होते। तो ऑप्शन आपका मैच करेगा option A, bivalents are arrange at equator in the metaphase first. Metaphase first के अंदर इससे अरेंज किया जाएगा। तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल था, आंसर भी बहुत ज़्यादा सिंपल ही होने वाला है। Next question, okay, through which of the following is the correct about the organism develop through the parthenogenesis. What is the meaning of parthenogenesis? In which parthenogenesis is very simple thing my friends. In which क्या होता है, जो कि आपका ओम होता है वो विदाउट फर्टिलाइजेशन, अच्छे से देखना, यस नीट हेल्पर सुधाकर, अच्छे से देखना, जो आपका ओम होने वाला है फीमेल ऑर्गेनिज्म का, ठीक है, फीमेल का, वो डायरेक्टली कन्वर्टन हो जाएगा आपकी ऑर्गेनिज्म के अंदर, ठीक है। तो ये जो होता है इसका genetic material as it is इसके बीच में आ जाएगा। तो इसका आंसर आपका वेरी गुड लक्ष्मी, इसका आंसर आपका होने वाला है D. They show hundred percent similarity to the mother. क्यों? क्योंकि मदर का जो ओम था, एक था, वो एज इट इज ऑर्गेनिज्म के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, so the genetic material will be as it is, that is the similar. Very good. Then the next question on your screen, and parthenogenesis कौन कौन दिखाता है? रोटीफेर्स है, ठीक है, रोटीफेर्स है, उसी के साथ आपका टर्की है, टर्की हो जाएगा। इसके अंदर आपके, अ, क्या होते हैं, बीज आते हैं, ठीक है, एंड कोई तो था यार, रोटीफर, टर्की, बीज वगैरह थे, और कोई तो था। Next question, which of the following is an important function of cortisol? Cortisol मतलब आपके ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स वगैरह, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स वगैरह इसके अंदर आपका आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स वगैरह इसके बीच में आते हैं, जल्दी जल्दी। तो जो हो जाएगा आपका cortisol is the main glucocorticoid, so which help in the proteolysis, lipolysis and the, uh, glycogenolysis, आपको पता है। As well as it plays a very important role in the inflammatory reactions. It slows down the inflammation, that is the turgor वगैरह आप जो चीज़ें होती है, कैलार टर्गार वगैरह सभी चीज़ें उसको कम कर देगा, एंड डॉलर वगैरह, ठीक है। एज वेल एज ये जो होता है मेरे दोस्तों आपके, एलर्जी के अंदर भी काम करता है। तो इसका आंसर है मेरे दोस्तों option A is the correct answer. ये क्या करता है, maintains cardiovascular system as well as the kidney function maintain करेगा। Okay, last few questions. Angiotensinogen 2 will perform of all of the following exception except. Angiotensin 2 क्या नहीं करता है?
जल्दी जल्दी जल्दी। एंजियोटेंसिन टू क्या नहीं करेगा? वैसोकंस्ट्रिक्शन करता है, करता है, क्योंकि ये पावरफुल होता है, पावरफुल वैसोकंस्ट्रिक्टर है। हाइपरएंट्रीमिया करेगा, नाइट्रीमिया करेगा, ओके सही बात है। जीएफआर बढ़ाएगा, जिसकी वजह से आपका रीएब्जॉर्प्शन भी बढ़ाएगा, करेक्ट है। Excretion of sodium in the urine ये नहीं करता है क्योंकि इसका कोई फंक्शन नहीं होने वाला है, तो option D is the correct answer. Okay next question आपकी स्क्रीन के सामने है। Human placenta does not secrete which of the following hormone. आपका जो ह्यूमन प्लासेंटा है वो कौन सा हार्मोन रिलीज नहीं करता है? तो फर्स्ट ऑप्शन इज एचसीजी करता है, ठीक है। H P L that is the human placental lactogen करता है। प्रोजेस्ट्रॉन बाद में करता है, कॉर्पस ल्यूटियम का फंक्शन ये लेता है। But androgens are not secreted by your human placenta because androgens are present in the males, you can say specifically, and the very important reason is androgen का यहाँ पर कोई फंक्शन ही नहीं है, so it is not released by your human placenta. Okay fine. Then the next question on your screen, the inner layer of male gametophyte in the angiosperm. So what is the male gametophyte in the angiosperm? That is the pollen grain. That is the pollen grain is made up of. So what is the inner layer? Inner layer is very simple, that is the intine. ठीक है, so intine is made up of your cellulose plus your pectin. ठीक है, से पे से बना होता है, and cellulose and the pectin are the polymer of your carbohydrate, are the polymer of your carbohydrate, not your lipid, my friend. Cellulose and the pectin are the polymer of your carbohydrate, no? So option D must get match. So option D get must match. So option D is the correct answer. Very good. Then the next question. Okay, then the next question आपकी स्क्रीन के सामने है। Okay, during embryonic development of the human limbs and the digits are formed during. Okay, first month में क्या होता है? हार्ट फॉर्म होता है, उसकी उसकी ग्रोथ हमें दिखाई देती है। सेकेंड मंथ में क्या होता है? लिम्स एंड डिजिट्स बन जाते हैं, करेक्ट है। थर्ड मंथ ऑफ प्रेगनेंसी में क्या होता है? मेजर ऑर्गन्स बन जाते हैं। एंड सेकंड ट्राइमेस्टर के एंड में क्या होता है? आईलिड्स वगैरह सेपरेट हो जाएंगे, आईलैशेस वगैरह सेपरेट होते हैं। एंड फिफ्थ मंथ पर क्या होता है? फिफ्थ मंथ पर उसके आ, मतलब हेड वगैरह पर हेयर्स वगैरह आ जाते हैं, उसकी ग्रोथ दिखाई देती है। So the option is very simple. यहाँ पर पूछा है कि ह्यूमन के अंदर लिम्स एंड डिजिट्स कब बनते हैं, तो option B is the correct answer. ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया एंड इसका आंसर भी बता दिया। Barr bodies absent in, Barr bodies मतलब आप कह सकते हो कि एक्स एक्स के बीच में एक था जो कि आपका कंडेंसेटेड फॉर्म होता है आपके सेक्सुअल क्रोमोसोम का। Yes yes correct correct, solve कर लो। तो बार बॉडी आपके टर्नर सिंड्रोम में, वेरी गुड। तो जिसके बीच में एक्स नॉट होता है that is the forty four plus आपका एक्स होता है, ठीक है। इसके अंदर आपका अगला वाला एब्सेंट होता है जिसे हम कहते हैं टर्नर सिंड्रोम, इसके बीच में बार बॉडी आपकी एब्सेंट होने वाली है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके screen question. Hello Nanda अपार, please don't use particular language. Yes, next question आपके स्क्रीन के सामने। The frequency of crossing over between any two link gene is, simple question है। आपका जो क्रॉसिंग ओवर होता है दो लिंक जीन्स के बीच में, आप इसे होमोलोगस कह सकते हो, इसे आप होमोलोगस भी कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसे कहने में।
जल्दी जल्दी। तो इनका जो क्रॉसिंग ओवर होने वाला है वो किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करेगा? क्रॉसिंग ओवर बी नहीं, determined by the relative dominance. Dominance और यहाँ पर रिसेसिवनेस का कोई फंक्शन ही नहीं है, क्यों फंक्शन आएगा? नहीं। I if they are recessive, dominance और रिसेसिव का फंक्शन ही नहीं है। The same as if they are not linked, linked है तो ही होगा, लिंक नहीं है तो कोई नहीं होगा। एंड क्वेश्चन में तो लिंक दिया है, तो वे आर नॉट लिंक आओ तो कोई फंक्शन ही नहीं था। सो ऑप्शन मैच करेगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस बिटवीन देम, जितना डिस्टेंस ज़्यादा उतना क्रॉसिंग ओवर के अंदर आपका फ्रीक्वेंसी चेंज होगा। It's very good. तो option which gets match is the option D my friends, option D आपका मैच करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, Saheli is the contraceptive drug, select the incorrect statement about the it. It is made by your CDRI Lucknow, ठीक है, it's the central drug research institute, it is oral drug, it is no non hormonal non steroidal drug, it is the once a once a week pill, ठीक है, not a month. So option C is the incorrect option. And high contraceptive value जो होती है इसकी होने वाली है, एंड इसकी वजह से हमारे इंडिया को बहुत ही ज़्यादा नाम मिला है। So option C is the incorrect option because it is not a once a month pill, it is a once a week pill, it is a non steroidal, it is a non hormonal oral drug which is made by your CDRI Lucknow. High contraceptive value है एंड लेस साइड इफेक्ट्स है। Experimental proof of theory of chemical evolution, theory of chemical evolution was given by Oparin and Haldane, was given by Oparin and the Haldane के थ्रू दिया था, and was experimentally proved by your Urey and the Miller चचा, ठीक है, आप मिलर चचा कह सकते हो। In the year of 1953, in the year of 1953 they have took NH2 वगैरह, they have took H2, they have took your water vapours also. उन्होंने क्या किया, 800 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर लिया, रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट लिया, और जिसके बीच में उन्हें अमाइनो एसिड दिखाई दे। तो Urey and the Miller is the correct answer. Okay Nanda पार, अगर एक लीगल एक्शन ले लूँगा ना आपके खिलाफ तो पाँच मिनट में पता चलेगा कि क्या होने वाला है। एक लीगल एक्शन लेने की ज़रूरत है बस। तो एक लास्ट वार्निंग है नंदा पार, एक लास्ट लीगल एक्शन लेने को मेरे को मतलब मतलब मजबूर मत कीजिएगा प्लीज़, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, बायोटिक पोटेंशियल जो होने वाला है वो किस चीज़ से रेफर करता है? जल्दी से, बायोटिक पोटेंशियल मतलब कौन सा होने वाला है? जल्दी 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 जल्दी। बायोटिक पोटेंशियल मतलब कौन सी चीज़ होती है? एक चीज़ देखना, अगर आपके पास एक पॉपुलेशन है, कोई भी पॉपुलेशन किसी भी चीज़ की हो सकती है, अगर किसी भी चीज़ की आपके पास एक पॉपुलेशन है, तब अगर उनके पास जो मटेरियल होता है, ठीक है, अगर उनके पास जो मटेरियल होने वाला है जो कि फूड वगैरह हो जाएगा, यस, अगर वो अनलिमिटेड है, अगर वो अनलिमिटेड है तो क्या कर सकता है, बहुत ही तेज़ी से ग्रो करेगा, इस डायरेक्शन में ग्रो करेगा, रुकेगा ही नहीं मेरे दोस्तों। या तो आप इस डायरेक्शन में भी पकड़ सकते हो, बट जे शेप में कैसा था, जे शेप में एक जगह जाके कहीं तो रुक गया था, बट ये चीज़ें इसके अंदर आपको नहीं दिखाई देगी बायोटिक पोटेंशियल के अंदर। यहाँ पर आपका होने वाला है increase of population under the optimum condition आपका होने वाला है। यस, Increase of the population under optimum condition आपका होने वाला है बायोटिक पोटेंशियल के अंदर, मतलब मैक्सिमम पोटेंशियल, क्योंकि एक ऑप्टिमम कंडीशन के अंदर हो जिनके पास फूड मटेरियल बढ़िया हो एंड जो रहने खाने पीने के लिए जो चीज़ें लगती है वो भी बढ़िया तरीके से हो। Yes, so option A gets match. Last few questions, ठीक है, लास्ट के पाँच दस क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, सिंपल है। जो the following factors may result into the introduction of new variations. एक चीज़ देखना, न्यू वेरिएशन, तो इनब्रीडिंग से नए वेरिएशन आ सकते हैं क्या? नहीं आ सकते, क्योंकि ये तो सेम स्पेसीज होने वाली है, ठीक है, सेम स्पेसीज होने वाली है। स्टेबलाइजिंग नेचुरल सिलेक्शन हो सकता है क्या? नेचुरल सिलेक्शन के थ्रू नहीं हो सकता। इमिग्रेशन ऑफ इंडिविजुअल्स, अगर बाहर से कोई आते हैं तो वेरिएशन आने के चांसेस यहाँ पर होने वाला है क्या? ठीक है, ओके, नहीं, ओके नंदा पर, ठीक है, okay, wait a minute, just wait a minute, okay, अभी आपका यहाँ पर मैंने सेव करके रखा है, ठीक है, वेट अ मिनट, अभी एक सेशन खत्म होने तो I will take a legal action regarding you, okay. तो इसके अंदर आपका इमिग्रेशन ऑफ इंडिविजुअल्स नहीं आएगा। तो इसके बीच में मेरे दोस्तों एक चीज़ देखना, अगर आपके पास म्यूटेशन है, अगर वो वाला म्यूटेशन आपके जर्म प्लाज्म के अंदर हुआ है तो क्या होगा, आपकी अगली प्रोजनी तक पास ऑन हो जाएगा, और जो आपकी अगली प्रोजनीज होती है मेरे दोस्तों उसके अंदर वो क्या करेगी, वेरिएशंस को एक्सेप्ट करेगी, जिसकी वजह से म्यूटेशंस की वजह से आपका क्या आ सकता है, वेरिएशन आ सकता है। वेरी गुड। यानी कभी कभार म्यूटेशन अच्छे भी हो सकते हैं, जैसे कि हमने प्लांट ब्रीडिंग के अंदर देखा था, आपका जो मूंग बीन है ना, मूंग बी, ठीक है, उसके अंदर हमने क्या किया था, म्यूटेशन के थ्रू हमने क्या किया था, उसके अंदर नए वेरिएशंस डाले, नए कैरेक्टरिस्टिक्स डाले मूंग बीन के अंदर। वेरी गुड, ठीक है, तो म्यूटेशन भी अच्छा हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि आपको करेक्ट सीक्वेंस बताना है इवोल्यूशन ऑफ मॉडर्न ह्यूमंस। सबसे एक चीज़, इसकी एक ट्रिक है मेरे पास, ठीक है, ट्रिक मतलब याद करने लायक नहीं है। सबसे पहले चीज़ मॉडर्न ह्यूमन को निकाल दो, ठीक है, तो मॉडर्न ह्यूमन को लास्ट में रख दो, सबसे खास में लास्ट में रख दिया, ठीक है, तो सबसे नीचे यहाँ पर लास्ट में, तो उससे पहले आया था आपका क्रोमैग्नन, ठीक है, तो क्रोमैग्नम को दो नंबर पे डाल दो। सबसे पहले आपके आए थे ऑस्ट्रेलियन फिशियंस, जो कि आपके कब आए थे मेरे दोस्तों, फिफ्टीन मिलियन ईयर्स आएगो ऑस्ट्रेलोपिथेशियंस वगैरह आए थे, नियंडरथल मैन वगैरह। तो इसके अंदर आपको कौन सा ऑप्शन मैच करता है आप ही देखो। सबसे पहले तीन आया था, उसके पीछे लास्ट दो नंबर और छः नंबर, तो ऑप्शन ए भी मैच करेगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी को टिक कर दो। वैसे तो सॉल्व कर सकते हो, बट मेरे पास एक ट्रिक है जिसके आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है, जिसे आप यूज कर सकते हो। तो कौन सा आ जाएगा, सिंपल सी चीज़ है आपका ऑस्ट्रेलोपिथेशियंस, जो कि फिफ्टीन मिलियन ईयर एगो वगैरह थे, ठीक है। एंड उसके बाद आप कह सकते हो कि आपका आया होमो हैबिलिस, होमो हैबिलिस की नाइन हंड्रेड कैरेल कैपेसिटी वगैरह आपके पास थी। देन आपका आ गया होमो इरेक्टस, होमो इरेक्टस one point five billion years ago था। एंड उसके बाद आपका आ गया था नियंडरथल मैन, उसके बाद क्रो मैग्नन मैन आ गया, फिर बाद में हम मॉडर्न ह्यूमंस आने लगे। सो ऑप्शन इसे याद कर लो प्लीज़, इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट, ले लिया, इंपॉर्टेंट है। मैं जिसका स्क्रीनशॉट बोलता हूँ उसका लिया करो क्योंकि वो चीज़ इंपॉर्टेंट होने वाली है सच में। वेरी नाइस, चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम जाते हैं। The female mosquito is the vector for which of the following diseases? Last 4 to 5 questions my friend. Yes Sudhakar, जल्दी से सॉल्व कर लो। The female mosquito is the vector for which of the following diseases? आराम से हो जाएगा ये क्वेश्चन, टेंशन मत लो। हाँ वेरी गुड। तो टाइफॉइड जो होता है साल्मोनेला टाइफी, ये आपका फीको ओरल रूट या तो हो जाएगा आप कह सकते हो, या तो आपके कंटेमिनेटेड फूड और वाटर से हो जाएगा, ठीक है, कंटेमिनेटेड फूड और वाटर। एंड पोलियो भी कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर के थ्रू आता है। Plague and the rabies, rabies आपके बाइट से वगैरह आ जाएगा, ठीक है, डॉग बाइट्स आपने सुना था वगैरह, तो वो जो होता है उसका ट्रांसमिशन अलग हो जाएगा। कॉमन कोल्ड ड्रॉपलेट्स आ जाएगा, रिंग वर्म्स कॉन्टैक्ट, फिलारियासिस एंड जो आपका मलेरिया होता है ये आपकी फीमेल एनोफिलस मॉस्किटो के थ्रू फैलते हैं। तो फिलारियासिस के अंदर क्या हो जाता है, जो आपका उखेरिया बैनक्रॉफ्टी होता है, प्लीज अच्छे से सुनना, ये जो आपका फिलारियासिस है उसके अंदर Wuchereria bancrofti will enter to your lower lymph nodes and it will cause its inflammation, due to which the lower lymph nodes will get inflamed and the lower limbs get inflamed, ठीक है। And the second one is the malaria, that is as you as we all know it is a protozoal disease जो कि एंटर करेगा in the form of sporozoite and will cause rupture of the RBCs having the temperature of 39 to 40 degree Celsius, ठीक है। Then the next question on your screen my friends, which of the following statement is not correct? You have been asked about the incorrect statement. Please try to solve this question. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, आराम से कर दोगे। Ecosystem is an open type of the system, correct. Open type of the system क्यों है? क्योंकि इसके अंदर चेंजेस आ सकते हैं, एनर्जी एक्सचेंज होता है, तो इसे हम इकोसिस्टम को ओपन टाइप कहेंगे। तो ये देखना कॉन्सेप्चुअल है, ठीक है। Ecosystem is self sustaining and the dynamic structure, it is not the simple structure, it is the dynamic and the self sustaining. खुद से फोटोसिंथेसिस करेगी, खुद से एनर्जी का ट्रांसफर होगा, so it is a self sustaining. Option is the correct. Sun is the ultimate source of energy for any ecosystem. Yes, because we all are dependent upon the producers, ठीक है, and producers are ultimately dependent upon your sun, so option C is the correct answer. But in an artificial ecosystem flow of an energy is not unidirectional. एक चीज देखना, एनर्जी जो होता है, एनर्जी ये आपका फॉलो करता है 10% लॉ। कौन सा? 10% रूल, 10% लॉ फॉलो करेगा। तो जब भी आपकी फूड चेन के अंदर आप आगे चले जाओगे तो वहाँ पर 10% आपकी फूड एनर्जी जो होती है वो लॉस होती है। तो आर्टिफिशियल इकोसिस्टम हो, नेचुरल हो, कुछ भी हो, यहाँ पर आपका फ्लो ऑफ एनर्जी जो होता है यूनिडायरेक्शनल ही होने वाला है, जो कि कम ही होती जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, जो the following is an auto immunal disease. Okay, the one hint मैं आपको देना चाहूंगा, it affects neuromuscular junction.
It affects neuromuscular junction, neuromuscular junction पर अफेक्ट करता है। उसी के साथ पैरालिसिस आता है, स्पैज्म्स, बहुत ज़्यादा पेन वगैरह होता है इस डिसीज के बीच में। It is an auto immune disease and in which my friends क्या होता है कि हमारी बॉडी सेल्फ नॉन सेल्फ के बीच में पता नहीं कर सकती है। ओके ठीक है, एंड इसके बीच में क्या हो जाएगा आपका मियस्थमा ग्रेविस आपका होने वाला है। Very good, so option C is the correct answer. Okay, then last question, last second last question आपकी स्क्रीन के सामने है। Mark the incorrect pair, mark the incorrect pair आपके सामने होने वाला है। जल्दी से जल्दी सॉल्व कर लो, ये सिंपल क्वेश्चन आपके सामने है। BT cotton genes from Agrobacterium, correct है, आप ही सोचो। S C I D ADA deficiency correct है। रोज अल्फा लैक्टोबिन करेक्ट है। इली लिली ह्यूमिडिन बनाया था 1983 के अंदर, ये भी करेक्ट है। ओके, बीटी कॉटन जो था मेरे दोस्तों, इसके बीच में आपका क्या आ जाएगा, बैसिलस, ठीक है, बैसिलस थ्यूरेंजेनिसिस इसके बीच में आता है। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस एक पैथोजन था जो कि आपके डायकोट प्लांट था, लाइक आप कह सकते हो कि आपका टोबैको वगैरह आ जाएगा। तो ये ऑप्शन आपका इनकरेक्ट है, ठीक है। ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन था। द लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने। ओके ओके नंदा अपार, this is last warning, this is extreme last warning. इसके बाद में आपका एक भी मैसेज नहीं जला जाएगा। हम आपको ओपन रखते हैं, फ्री रखते हैं, बहुत अच्छे से सभी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं। इसका मीनिंग नहीं है कि आप मतलब हम पढ़ा रहे हैं तो हमें डिस्टर्ब करो। This is last warning. इसके बाद अगर एक भी मैसेज दिखाई दिया तो I am very sure कि आपको अभी के अभी एक लीगल एक्शन के थ्रू जाना पड़ेगा। एंड लीगल एक्शन कैसी होती है आपको पता चलेगा। So this is the last warning, please be consistent, NEET रहो अच्छे से, neet आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। दिस इज लास्ट वार्निंग, एकदम लास्ट है, ब्लॉक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दिस इज लास्ट वार्निंग, इसके बाद अभी मैं कुछ नहीं कहूँगा। neet देना चाहते हो ना तो neet ही दो अच्छे से, ठीक है, बाकी की चीज़ों में मत आना प्लीज़। अभी इसके बाद डायरेक्टली लीगल एक्शन लिया जाएगा नंदा पर, लास्ट है। ओके, तो कॉलम को मैच कर लो जल्दी से। वीट कौन सा आता है आपका, वीट क्या है, वीट कौन सी वैरायटी है, जल्दी से जल्दी से सॉल्व कर लो। वीट मतलब आपकी सोनालिका, आपकी इसी के साथ कल्याण सोना आ जाएगी, कल्याण सोना आ जाएगी, तो ऑप्शन ए का फोर हो जाएगा। आपका जो कॉलीफ्लावर है उसके अंदर पूजा शुभ्रा आ जाएगा, करेक्ट है। तो कॉलीफ्लावर मतलब आपका आ जाएगा पूजा शुभ्रा। ब्रासिका की वैरायटी आपकी पूजा गौरव होने वाली है, that is the brassica. And आपके पास जो चिली है मेरे दोस्तों, चिली आपकी पूजा सदाबहार आ जाएगी। सो ऑप्शन कौन सा मैच करेगा, ऑप्शन सी आपका इसके बीच में बहुत अच्छे तरीके से मैच करने वाला है। वेरी गुड, करेक्ट है, करेक्ट ऑप्शन आपका सी मैच करने वाला है, तो C is the correct answer. Very good.
एक चीज़ देखना, आज हमने 90 क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है ऑलमोस्ट 70 मिनट्स के बीच में, ठीक है। ऑलमोस्ट 70 मिनट्स के बीच में हमने सॉल्व कर दिया है। ये सभी के सभी बहुत बढ़िया क्वेश्चंस थे, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। एंड इसके अंदर आपको मेरे दोस्तों सभी कुछ सभी एरियाज कवर किए गए हैं। तो कल भी हमारे सेशन का टाइम है सुबह 10 बजे, आपको बायोटेक्नोलॉजी की प्रैक्टिसिंग है, बायोटेक का सुबह मिल जाएगा 10 बजे, ठीक है। एंड शाम में आपका जो 5 बजे वाला क्लास है मेरे दोस्तों, उसके अंदर हम फुल सिलेबस टेस्ट को सॉल्व करेंगे, ठीक है। Thank you Sudhakar, thank you Lakshmi, Noel Valji. Okay, is it clear? Okay, hello Radhika. तो चलो इस सेशन को हम एंड करते हैं एंड आप ना अपनी पढ़ाई के ऊपर ध्यान किया करो, ठीक है, अच्छे से चलेगा। तो जल्दी एक नए सेशन के अंदर मिलते हैं। आज शाम वाला क्लास नहीं है, आपको एक बहुत ऑसम video मिलने वाला है केमिस्ट्री का एनालिसिस, कि केमिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर कैसे बनता है, इसी चैनल पर मिल जाएगा। एक 20 से लेकर 25 मिनट का video है, उसे 1.5x में देख लेना, जरूर देख लेना। आपका टाइम पास तो श्योर शॉट नहीं होगा, आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें सीखने को मिल जाएगी। तो चलो इस सेशन को मैं एंड करता हूँ, जल्दी मिलते हैं एक नए सेशन के अंदर, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.